कैसे हैं आप सभी लोग? और आप में से सभी लोग जो इस वीडियो को देखने आए हैं वो railway एग्जाम्स की तैयारी में पूरे जोश के साथ लगे हुए हैं। अगर आप में थोड़ा सा भी जोश है तो जाहिर सी बात है मुझ में जोश आपसे दस गुना होगा। और हमने railway के सभी बच्चों के लिए इसी YouTube channel MATHS CONCEPT KING पर railway की फ्री प्रैक्टिस सीरीज अनाउंस की थी और आज जो है हम उस सीरीज में पहला लेक्चर NUMBER SYSTEM का अपलोड करने वाले हैं। आपको पता है कि railway का जो सबसे फेवरेट टॉपिक है वो है NUMBER SYSTEM और SIMPLIFICATION, सरलीकरण, जोड़ घटाना, गुणा भाग वाले सवाल सबसे ज्यादा डेप्थ में और नंबर ऑफ क्वेश्चंस इन्हीं दोनों चैप्टर से सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। तो मैंने railway के लगभग सभी एग्जाम के, चाहे वो आपका ग्रुप डी का पेपर हो, एनटीपीसी का पेपर हो, आरपीएफ सब इंस्पेक्टर का हो, आरपीएफ कांस्टेबल का पेपर हो, जेई का पेपर हो, बेस्ट 50 क्वेश्चंस मैंने छांटे हैं और ये 50 मस्ट do previous year question है railway के। मैं आपको इसके अलावा कुछ होमवर्क क्वेश्चन भी दूंगा, ठीक है मेरे दोस्त। इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर आखिर तक देखना है, आपका बहुत अच्छा रिवीजन भी होगा और यहां NUMBER SYSTEM की कुछ यूनिक और फ्रेश बातें आप सीख कर जाओगे दोस्त। ये वीडियो railway के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हैं। आप railway का पेपर चाहे इस साल दें चाहे अगले साल दें, आपको ये वीडियोस हमेशा हेल्पफुल रहेंगे। Railway के साथ साथ कांस्टेबल, पुलिस, दरोगा की तैयारी करने वाले बच्चे भी इन वीडियोस से हेल्प ले सकते हैं कि उनके एग्जाम्स का जो लेवल है वो लगभग लगभग सेम होता है। मैं आपको इन सभी क्वेश्चंस की पीडीएफ भी, भी दूंगा और वो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है बच्चों वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। Maths by GAGAN PRATAP Telegram channel का नाम है। हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन, प्रीवियस ईयर की पीडीएफ मिल जाएगी। जो बच्चा railway के सभी प्रीवियस ईयर का कंपाइलेशन, अ, अ, चाहता है कि मुझे डाउनलोड मिल जाए, तो वो भी मैंने इस टेलीग्राम चैनल पे फ्री अपलोड करवा रखा है। जैसे सीडीएस की नोटिफिकेशन आई है तो कल हमने ये वीडियो भी बनाई है। तो हर एग्जाम की नोटिफिकेशन, जानकारी, वीडियोस की, प्रीवियस ईयर की फ्री पीडीएफ आपको यहां पे मिल जाएगी बच्चों, ठीक है। चलिए, इसके साथ साथ ये railway की लॉन्ग वीडियो की सीरीज तो है ही हमारे पास। हमने इसी चैनल MATHS CONCEPT KING पर मेरे दोस्त शॉर्ट्स की एक सीरीज भी जो है शुरू की है, जिसपे मैं डेली जो है railway के बेस्ट क्वेश्चंस अपलोड करता हूं। दो, एक मॉर्निंग में 10 बजे और एक इवनिंग में 5 बजे। अभी तक हमने 8 बेस्ट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। मतलब आप डेली का अगर मुझे डेढ़ दो मिनट देखोगे, दे दोगे, है ना, इसी चैनल से आप देखते रहोगे तो आपके 2 क्वेश्चन रिवाइज हो जाएंगे, 2 कंसेप्ट आप सीख जाओगे। और अच्छी बात यह है इन शॉर्ट्स की, मैं आपको होमवर्क भी जरूर देता हूं यहां पर, ठीक है ना। ये railway के फर्स्ट क्वेश्चन से हमने शुरू किया है और मैं केवल बच्चों को खुश करने के पर्पस से इररिलेवेंट कैलकुलेशन की फर्जी ट्रिक नहीं बताता, मैं वही चीजें बताता हूं जो एक्चुअल में एग्जाम में आती हैं, ठीक है बच्चों। चलिए शुरू करते हैं भाई railway बेस्ट 50 क्वेश्चन सीरीज का, NUMBER SYSTEM की बेस्ट 50 क्वेश्चंस की सीरीज का।
पार्ट वन, इसी एक सिंगल वीडियो में आपको सारे सवाल करवा दूंगा, ठीक है ना। कॉपी पेन लेके बैठे, नोट्स वैसे बनाने की कोई जरूरत नहीं है, आप वीडियो को एक बार देख लेंगे आप समझ जाएंगे कि बहुत मुश्किल सवाल railway में नहीं आता है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सवाल नंबर है पहला, छह अंकों वाली संख्या four seven three x y five एक सौ पच्चीस से डिविजिबल है, ऐसी कितनी छह अंकों वाली संख्याएं हैं? ये एक छह अंकों की संख्या है जो 125 से भाग हो जाती है, कितनी छह अंकों की संख्याएं बनेंगी? तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए 125 से भाग होने का नियम। देखो पांच का नियम यह कहता है कि किसी भी संख्या का लास्ट का अंक पांच से कटना चाहिए। 25 का नियम यह कहता है कि कोई संख्या 25 से तभी कटेगी जब उसके लास्ट के दो अंक 25 से कटे। ऐसे ही 125 का नियम यह कहता है कि कोई भी संख्या 125 से तभी डिवाइड होगी जब उसके लास्ट के तीन अंक 125 से डिवाइड हो। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपके सामने लिख दिया six seven nine one three seven five zero. क्या यह संख्या 125 से भाग होगी? तो आप कहोगे सर इसके लास्ट के तीन अंक साढ़े सात सौ हैं, 125 से छह बार कटता है, 125 छिक्का साढ़े सात सौ, तो ये संख्या 125 से पूरा पूरा भाग होगी। तो इसी तरीके से यहां पर एक क्वेश्चन है कि ये संख्या 125 से डिविजिबल है, तो लास्ट के तीन अंक 125 से डिवाइड होने चाहिए मेरे प्यारे भाई। तो मैं क्या ले सकता हूं, लेकिन मजबूरी मेरी यह है कि यूनिट डिजिट पांच होना चाहिए, तो लास्ट के तीन अंक में 125 ले सकता हूं, ढाई सौ नहीं ले सकता। 125 दूनी ढाई सौ, अगर आप ढाई सौ लोगे तो एंड में जीरो हो जाएगा, पांच होना चाहिए। तो मैं 125 तिया 375 ले सकता हूं, 125 चौका 500 नहीं ले सकता, 125 पंजे 625 ले सकता हूं, 125 सत्ते 875 ले सकता हूं, है ना, कि भाई मैं लास्ट में 875 रख दूं, 125 से कट जाएगा। 125 अट्ठे हजार होता है, ये तो चार अंकों की संख्या है, आगे तो केस ही संभव नहीं है। तो मैं केवल लास्ट के तीन डिजिट ये रख सकता हूं, यानी कि मेरे पास ऐसी चार संख्याएं होंगी, ऐसी मैं चार अलग-अलग संख्याएं बना सकता हूं। क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बेटे चार। ठीक है, इसके विकल्प कट गए हैं। यहां ये देखिए अगला सवाल, यहां पे विकल्प भी दिए हुए हैं। मैंने हर क्वेश्चन के साथ-साथ क्वेश्चन का सोर्स क्या है, किस पेपर में आया है, किस शिफ्ट में आया है, किस तारीख को आया है, यह भी डिटेल में लिखा हुआ है मेरे दोस्तों। ठीक है, ये सारे ही क्वेश्चंस आपको हमारे railway की इस बुक्स में मिल जाएंगे as it is with solution के साथ। Railway mathematics complete practice book जो है 4000 क्वेश्चंस की, उसमें मिल जाएंगे ये। ठीक है, railway की बहुत गंदी बात है कि एक ही सवाल को ना कम से कम 15-20 बार देता है, है ना। तो मैंने ना एक एक ही सवाल आपको करवाना है जिससे आप जल्दी सीख पाओ। 99.75 और 0.02554 के गुणनफल पर दशमलव बिंदु के दाईं ओर कितने अंक होंगे?
सवाल बड़ा भयानक है। सवाल में यह पूछ रहा है कि बाबूजी अगर मैं इनकी गुणा कर दूं तो बताओ दशमलव के बाद यानी कि दशमलव के दाईं ओर कितने अंक आएंगे। ठीक है, अब आप जैसे मैं आपसे पूछता हूं कि जैसे मैंने पॉइंट सेवन वन की गुणा कर दी पॉइंट थ्री में, तो आप क्या कहोगे बताओ दशमलव के बाद कितने अंक आएंगे? तो आप कहोगे सर तीन एक कम, तीन और तीन सत्ते इक्कीस से पॉइंट टू वन नाइन होगा। दशमलव के बाद दो अंक है, यहां एक अंक है, दशमलव के बाद तीन अंक आएंगे। ठीक है ना। तो आप यहां भी ऐसी कहोगे कि सर यहां डेसिमल के बाद दो अंक हैं, यहां डेसिमल के बाद पांच अंक हैं। जब मैं इनकी गुणा करूंगा तो दशमलव के बाद दो और पांच सात अंक आएंगे डेसिमल के बाद, और बहुत सारे बच्चे सात मार्क कर देंगे। सात गलत है, सात से बड़ा तो आ ही नहीं सकता। आप कहोगे सर सात गलत क्यों है? आपने एक चीज मिस कर दी, आपने शायद एक चीज मिस कर दी मेरे प्यारे भाई, कि जैसे ही पांच की दो में गुणा होती है, जिससे मैं आपसे कहूं कि पॉइंट फाइव की, जैसे पॉइंट जीरो फाइव की मुझे गुणा करनी है पॉइंट टू में, तो बताओ गुणा करके कितना आएगा? तो आप कहोगे सर पांच दूनी दस आएगा, ये पॉइंट जीरो वन जीरो आएगा। हालांकि पॉइंट जीरो वन जीरो में इस जीरो का कोई मतलब है नहीं, यानी कि दशमलव के बाद कितने अंक आए? दो ही अंक आए, जबकि आने चाहिए थे कितने? तीन अंक आने चाहिए थे, दो ही अंक आए। क्या गड़बड़ हुई कि जैसे ही पांच का प्यार दो के साथ होगा एक जीरो एंड में बनेगी, और जीरो को काउंट करते नहीं है हम लोग। यहां भी ऐसा ही है कि भाई ये जो संख्या है पॉइंट जीरो दो पांच पांच चार, ये संख्या चार से तो नहीं कटती, ये एंड में चौवन होने की वजह से ये संख्या दो से कट जाती है, या एंड में पिछहत्तर होने की वजह से ये संख्या पच्चीस से कट जाती है, पच्चीस से यानी कि पांच से भी कटती है। यानी कि यहां पर एक दो है और ये वाली जो संख्या, ये संख्या पच्चीस से कट रही है, यहां पर दो पांच है। अब एक दो है, यहां पे पांच दो बार आ रहा है, लेकिन पांच और दो का पेयर एक ही बनेगा। भाई यहां पर एक ही दो है, दो बार तो दो आ नहीं रहा, क्योंकि चौवन केवल दो से भाग होता है, चार से तो भाग होता नहीं है। तो भाई एक दो और एक पांच का जब प्यार होगा तो एंड में एक जीरो बनेगी, तो यानी कि लास्ट में एक जीरो आएगा जिसको काउंट नहीं करेंगे, तो इनकी गुणा में छह अंक आएंगे, सिक्स डिजिट होंगे। अच्छा सवाल जो railway में पूछा है ये बताएंगे, निम्न में कौन सी जोड़ी ट्विन प्राइम नहीं है, निम्न में कौन सी जोड़ी जुड़वा अभाज्यों की एक जोड़ी नहीं है। तो सबसे पहले आपको कंसेप्ट सीखना है कि ट्विन प्राइम यानी कि जुड़वा अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। देखो प्राइम नंबर वो संख्याएं होती हैं जो या तो एक से भाग होते हैं या खुद से, जैसे कि पांच, पांच या तो एक से कटेगा या पांच से, जैसे ग्यारह, ग्यारह एक से कटेगा या ग्यारह से। लेकिन ट्विन प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? ट्विन प्राइम नंबर्स का मतलब ऐसी दो अभाज्य संख्याएं, ऐसे दो प्राइम नंबर, ऐसे दो प्राइम नंबर जिनका डिफरेंस दो हो।
ऐसे दो प्राइम नंबर जिनका अंतर दो हो, जिनका डिफरेंस टू हो, उनको हम ट्विन प्राइम कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए पांच और सात ट्विन प्राइम है, एग्जाम्पल के लिए ग्यारह तेरह ट्विन प्राइम है। ऐसे दो प्राइम नंबर सेवनटीन नाइनटीन ये सब ट्विन प्राइम है। अब मैं आपसे कहूं तेईस और उनतीस, हालांकि तेईस और उनतीस दोनों प्राइम नंबर है, लेकिन इनके बीच में छह का गैप है, तो ये ट्विन प्राइम नहीं है। तो बेटा seventy one seventy three twin prime है, दो का गैप, ये भी ट्विन प्राइम है, ये भी ट्विन प्राइम है, लेकिन क्या ये है? देखो पहली बात तो 133 प्राइम नंबर ही नहीं होता, 133 19 से कटता जाता है, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस। जब 133 प्राइम नंबर ही नहीं होता तो इसका 131 के जोड़ा ट्विन प्राइम कैसे बना पाएगा? तो ये वाला ऑप्शन गलत है, सी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आगे सवाल है बेटा आपके सामने ग्रुप डी के पेपर का, बताओ जल्दी से क्या उत्तर है। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल पांच सौ बावन है। यदि इन दो पूर्णांकों में से छोटी संख्या को x के द्वारा डिनोट किया जाता है तो नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा x का मान ज्ञात करने के लिए समीकरण अनुरूप होगा? बहुत बढ़िया। दो लगातार संख्याएं कॉन्सेक्यूटिव इंटीजर है, उनकी प्रोडक्ट पांच सौ बावन है, इनमें छोटी संख्या x है। आप मुझे बताओ छोटी संख्या x है, लगातार संख्याओं में एक एक का गैप होता है one two three four five six seven. अगर दो लगातार संख्याएं छोटी संख्या x है तो बड़ी संख्या एक ज्यादा होगी x प्लस वन। और मुझे सवाल में दिया क्या, इनका गुणनफल दिया तो मैं गुणनफल ही करूंगा, बराबर क्या हो जाएगा पांच सौ बावन। तो क्या आप यहां से इक्वेशन नहीं बना सकते? आपसे इक्वेशन मात्र पूछी है, छोटी संख्या तक नहीं पूछी। एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर पांच सौ बावन, पांच सौ बावन जब लेफ्ट साइड में आएगा तो माइनस का पांच सौ बावन बराबर जीरो, ये इक्वेशन बन जाएगी भाई। इस इस इक्वेशन का आप इस्तेमाल करोगे, सी ऑप्शन ठीक है। आप ये मत समझो कि मैं आप ये एक सवाल करवा रहा हूं तो पेपर में एक ही बार आया है ना, ये कम से कम दस बार आया है पेपर में। कभी पांच सौ बावन की जगह पांच सौ साठ कर देगा, कभी छह सौ पचहत्तर कर देगा, ऐसे कर करके। ठीक है, आगे चलते हैं। सवाल है rrb ग्रुप डी के पेपर का, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या के दुगने और तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या के तीन गुने का योगफल क्या है? देखो आपको जानकारी होनी चाहिए तभी आप कर पाओगे। दो अंकों की सबसे बड़ी प्राइम नंबर होता है जी 97, दो अंकों का। दो अंकों का सबसे छोटा प्राइम नंबर है 11। आगे आगे आपको पता होना चाहिए तीन अंकों की सबसे बड़ी प्राइम नंबर, तीन अंकों का सबसे बड़ा प्राइम नंबर है बच्चों ट्रिपल नाइन सेवन, नौ सौ संतानवे। तीन अंकों का सबसे छोटा प्राइम नंबर है एक सौ एक, ये हो गया। तो सवाल में कहा गया है दो अंकों की सबसे बड़ी प्राइम नंबर यानी कि 97 का डबल और तीन अंकों की सबसे बड़ा प्राइम नंबर यानी कि 997 के ट्रिपल का सम क्या है, ये आपसे पूछा है, ठीक है ना। तो देखो लगभग हजार है, हजार तिया तीन हजार और ये लगभग आपका सौ दूनी दो सौ, बत्तीस सौ के आसपास आएगा। ऑप्शंस काफी दूर दूर हैं तो भैया मैंने कर लिया, एक ही ऑप्शन बत्तीस सौ के आसपास था, पहला ऑप्शन करेक्ट, बात खत्म। मैं इकाई का अंक भी मैच कर सकता था। जब एक संख्या 234 से भाग होती है तो शेषफल 36 बचता है, उसी संख्या को 13 से भाग करने पर क्या शेषफल होगा? rrb जूनियर इंजीनियर के पेपर का सवाल है बच्चों, इसमें खास ट्रिक लगती है कि जैसे कोई संख्या n है, बोला गया है कि जब किसी संख्या को 234 से भाग देते हैं 234 से, तो शेषफल 36 आता है, 36। बोला है उसी संख्या यानी कि मैंने संख्या को n माना है, 13 से भाग करेंगे तो शेषफल क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों, ये आपसे पूछा है। तो ऐसे सवाल में आपको चेक क्या करना है, ये चेक करना है क्या 234 का गुणनखंड या क्या 234 का बच्चा है 13, तो 13 एकम 13, 10 बचेगा, 13 अट्ठे एक सौ चार, हाँ जी 234 का फैक्टर है 13। तो आप कुछ मत करो, संख्या को 234 से भाग करने पर 36 आ रहा है, 13 से भाग करने पर क्या आएगा, आप 36 को भाग कर लीजिए 13 से, 13 दूनी 26 चला जाएगा, क्या बचेगा 10 बच जाएगा, यानी कि 10 इस सवाल का आंसर है। अगर सपोज 234 का फैक्टर ना होता, सपोज यहां पे हो जाता 17, तो इस सवाल का आंसर हो जाता कैन नॉट बी डिटरमाइंड, ज्ञात नहीं कर सकते। ठीक है बच्चे, ओके आगे चलेंगे। सवाल है 19 की पावर 300 को 20 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा? 19 की पावर 300 को, ये क्वेश्चन है। देखो मेरे प्यारे भाई, ये है 19 की पावर 300, मुझे भाग देना है इसको 20 से, तो 19 ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या के रिलेशन में लिखो। 19 को आप लिख सकते हो 20 माइनस वन उन्नीस, और इसकी पावर 300 है। मुझे भाग करना है मेरे दोस्तों 20 से, क्या शेषफल आएगा? आप जानते हैं कि जब मैं 20 को 20 से भाग दूंगा तो पूरा पूरा भाग हो जाएगा, शेषफल बचेगा माइनस वन, और माइनस वन की पावर क्या है यहां पे 300 इवन पावर है। माइनस वन की पावर इवन करेंगे तो क्या आ जाएगा शेषफल, 1 आ जाएगा, और इस सवाल का जो आंसर है 1 है, 1।
अगर सपोज सवाल में यहां 300 की बजाय होता 343, ये सवाल हो जाता 343, तब इस सवाल का आंसर क्या होता? तो आप कहते सर अगर माइनस वन की पावर ऑड करेंगे तो रिमाइंडर माइनस वन आएगा, माइनस वन। लेकिन हमें तो आंसर पॉजिटिव बताना होता है। 20 से भाग करने पर अगर माइनस वन आया शेषफल, तो भाई निगेटिव रिमाइंडर को पॉजिटिव बनाने के लिए डिवीजर 20 से भाग दे रहे हैं ना, 20 जोड़ देंगे 19, तो सवाल का आंसर 19 हो जाएगा। जी आगे चलेंगे। 87 स्क्वायर और 88 स्क्वायर के बीच आने वाली कितनी संख्याएं वर्ग नहीं हैं? भाई ये सवाल इतना शानदार है ग्रुप डी के पेपर का, ठीक है ना। 87 स्क्वायर 88 स्क्वायर के बीच आने वाली कितनी संख्याएं वर्ग नहीं है? एक बात बताओ भाई, 87 स्क्वायर और 88 स्क्वायर के बीच में अब तो कोई वर्ग आना ही नहीं, अब तो कोई वर्ग आना ही नहीं मेरे दोस्तों। अरे भाई मैं आपसे कहूं कि 3 का स्क्वायर 9 होता है, 4 का स्क्वायर 16 होता है, बताओ 3 स्क्वायर 4 स्क्वायर 9 और 16 के बीच में कोई वर्ग आएगा क्या? नहीं, 9 और 16 के बीच में अब तो कोई वर्ग आएगा ही नहीं। हाँ ये होता कि 3 स्क्वायर 5 स्क्वायर के बीच में क्या आता है, किस संख्या का स्क्वायर आता है, तो आप कहते सर 4 का स्क्वायर। यानी कि पागल बना रहा है एग्जामिनर आपको लैंग्वेज में। 87 स्क्वायर 88 स्क्वायर के बीच आने वाली कितनी संख्याएं वर्ग नहीं हैं। पहली बात तो इनके बीच जो संख्या आएंगी उनमें एक भी वर्ग होने की ना है। इनके बीच जो है बहुत सारी संख्याएं होंगी जो इंटीजर्स होंगी, इंटीजर्स। यानी कि मुझे यह पता लगाना है केवल कि 87 स्क्वायर और 88 स्क्वायर के बीच आने वाली कितनी संख्याएं पूर्णांक हैं, इनके बीच कितनी संख्याएं आती हैं। अब कंसेप्ट समझो, जैसे मैं आपसे पूछूं कि 5 और 8 के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं, 5 और 8 के बीच में कितनी संख्याएं आती हैं, तो आप कहोगे सर 2 आती हैं, 6 और 7, दो संख्याएं आती हैं। कैसे पता लगाओगे? तो आप क्या कहोगे सर लास्ट वाली में से पहली वाली घटाओ, लेकिन लास्ट में से पहली वाली घटाओगे तो, तो 3 आ रहा है, संख्याएं तो बीच में 2 ही आ रही हैं, तो एक और घटाना पड़ता है, दो संख्याएं हैं 8 और 5 के बीच में। यही ट्रिक यहां इस्तेमाल करनी है कि इन दोनों के बीच में कितनी संख्याएं, क्योंकि जितनी भी संख्या इन दोनों के बीच में है वो सारी की सारी इंटीजर है और उनमें कोई भी स्क्वायर नहीं है, कोई भी स्क्वायर नहीं आएगा उनके बीच। तो क्या करोगे आप, लास्ट वाली संख्या में से 88 स्क्वायर में से 87 स्क्वायर घटाओगे, लेकिन आपको एक कम करना होता है बच्चे। अब ये बताओ ये ALGEBRA का फॉर्मूला नहीं बन गया क्या, A square minus B square A plus B into A minus B. भाई ए प्लस बी कितना आ जाएगा 165, बोलो ए माइनस बी क्या आ जाएगा 1, और इसमें से माइनस वन करेंगे तो 164। सवाल का आंसर है बच्चे 164 कहां है, ऑप्शन नंबर बी सही है। मैं आगे की तरफ चलूंगा। अगला सवाल, find the value of D. सवाल को देखो, एनटीपीसी का क्वेश्चन है, डी का मान क्या है बताएं जल्दी से।
जी। डी का मान ज्ञात कीजिए यदि one two one six minus three two D बराबर ट्रिपल डी आठ से डिविजिबल है। अगर मेरे दोस्तों ये संख्या ट्रिपल डी आठ से कटती है तो डी का मान बताओ। आठ का नियम क्या कहता है कि लास्ट के तीन अंक जो है आठ से कटने चाहिए। अब सपोज मैंने चार रखा मेरे दोस्तों, है ना, डी की जगह चार रखा, तो पहली बात तो छह में से चार घटाने पर टू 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 आएगा, ये गड़बड़ है। अगर सपोज मैंने डी का मान दो रखा तो छह में से दो घटाने पर मेरे दोस्तों ये यहाँ पे चार आएगा, ये भी गड़बड़ है। सेम आना चाहिए ना, ये वाला डी और ये वाला डी सेम होना चाहिए, ये भी नहीं है। अगर मैंने डी, डी का मान छह रखा तो बेटा ये जीरो आ जाएगा, ये भी गड़बड़ है। यानी कि तीन ऑप्शन गलत हो गए, तो ये वाला ठीक होना चाहिए आठ। अगर 1216 में से मैं 328 घटाता हूं तो क्या आएगा बेटा, ये ट्रिपल एट ही आएगा, और ट्रिपल एट आठ से कट जाता है 111 बार, यानी कि आठ इस सवाल का आंसर है। ऑप्शन से करो ज्यादा सही रहेगा। सवाल नंबर दस, सवाल बढ़िया है। यदि एन एक नेचुरल नंबर है, यदि एन एक प्राकृतिक संख्या है, तो पूछा एन क्यूब माइनस एन हमेशा किससे भाग होगा? यदि एन एक नेचुरल नंबर है तो एन क्यूब माइनस एन हमेशा किससे भाग होगा? देखो बच्चों, बहुत सारे बच्चे ना वैल्यू पुट रख के देख करते हैं कि एक रख लेंगे, दो रख लेंगे, तीन रख लेंगे, रख रख के चेक करेंगे और गड़बड़ होने के चांस हैं। यदि एन एक नेचुरल नंबर है तो ये संख्या हमेशा किससे भाग होगी? अगर आप देखो यहां से एन कॉमन आ गया, ब्रैकेट में बचेगा मेरे दोस्तों एन स्क्वायर माइनस वन ही बचेगा। और ये एन स्क्वायर माइनस वन क्या होता है? एन स्क्वायर माइनस वन होता है n minus one into n plus one, ये आ गया n minus one into n plus one, ये नंबर है बेसिकली। अगर आप गौर से देखो तो ये तीन लगातार संख्याओं की गुणा हो रही है, तीन कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर है भाई। सबसे छोटा n minus one, n minus one में एक जोड़ेंगे एन आ जाएगा, फिर एन में एक जोड़ेंगे एन प्लस वन आ जाएगा। सबसे छोटा एक जोड़ा एन आया, एन में एक जोड़ा एन प्लस वन, ये तीन लगातार संख्याएं और तीन लगातार संख्याओं की गुणा, तीन लगातार संख्याओं की गुणा हमेशा फैक्टोरियल थ्री से डिवाइड होगी। फैक्टोरियल थ्री का मतलब होता है तीन दूनी छह एकम छह, यानी कि तीन लगातार संख्याओं की प्रोडक्ट हमेशा छह से डिविजिबल होगा। बी ऑप्शन आंसर है। आप कहोगे सर ये आप क्या पढ़ा रहे हैं? एक कंसेप्ट है मेरे दोस्तों, यहां से लिख लीजिएगा, product of, product of, English में मैं लिख रहा हूं, हिंदी मत आऊंगा, product of any n consecutive number, किन्हीं भी एन लगातार संख्याओं का गुणनफल, किन्हीं भी एन लगातार संख्याओं का गुणनफल हमेशा फैक्टोरियल एन से भाग होता है, हमेशा फैक्टोरियल एन से पूरा पूरा भाग होता है। किन्हीं भी लगातार एन संख्याओं का गुणनफल हमेशा फैक्टोरियल एन से कंप्लीटली डिवाइड होता है। फिर से सुनेंगे, किन्हीं भी लगातार एन संख्याओं का गुणनफल हमेशा फैक्टोरियल एन से भाग होता है। तो railway में ही सवाल आया था कि किन्हीं भी चार प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल हमेशा किससे विभाज्य होगा, तो चार प्राकृतिक संख्याओं का गुणनफल हमेशा किसी से कटे ना कटे पर गारंटी है फैक्टोरियल चार, यानी कि चौबीस से पूरा पूरा कटेगा, ट्वेंटी फोर से। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे सर कंसेप्ट समझ गए, मजा आ गया। सवाल नंबर ग्यारह, सवाल है वन फाइव नाइन सेवन को एक संख्या से भाग देने पर भागफल पचपन है, शेषफल इक्कीस है, भाजक ज्ञात कीजिए। देखो मेरे दोस्तों, जब भी हम किसी संख्या को एक डिवीजर से भाग देते हैं तो भाग देने पर सपोज कोशेंट भागफल क्यों है और शेषफल आपका आर है, तो संख्या जो होगी मेरे प्यारे भाई वो क्या होगी, भाज्य बराबर क्या होगा, भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। ये सिंपल सा कंसेप्ट है, हर कोई जानता है, मुझे भी यहां पर यही कंसेप्ट का इस्तेमाल करना है। बोला इस संख्या को जब हम भाग देते हैं, निश्चित संख्या से भाग देते हैं तो भागफल पचपन आता है, कोशेंट पचपन आता है और शेषफल यानी कि रिमाइंडर इक्कीस आता है। भाजक ज्ञात कीजिए। तो संख्या क्या है वन फाइव नाइन सेवन नाइन। आपसे यहां पे डिवीजर पूछा है, कोशेंट आपको दिया है पचपन, रिमाइंडर कितना है इक्कीस प्लस ट्वेंटी वन, ये आपको कंसेप्ट इस्तेमाल करना है। ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर। इक्कीस जब इधर जाएगा तो वन फाइव नाइन कितना हो जाएगा बेटा, ये पांच जीरो बराबर डी गुणा पचपन। ये बताओ केवल पचपन से भाग करना है तो पचपन दूनी एक सौ दस, उनचास बचेगा फोर नाइन फाइव, तो पचपन निम्मा चार सौ पचानवे होता है तो दो सौ नब्बे। तो भाजक आपका यानी कि डिविजर दो सौ नब्बे आ गए, सवाल का आंसर हो जाएगा। देखो railway में ऐसे ही सवाल आते हैं, ज्यादातर railway के जो क्वेश्चन होते हैं ना बच्चे वो वन लाइनर होते हैं, वन लाइनर। ये केरल का लोगो हटा दो किशोर। यदि A B C D E बाएं से दाएं के क्रम में एक संख्या के अंक हैं तो संख्या ज्ञात कीजिए। यदि A B C D E बाएं से दाएं के क्रम में एक संख्या है तो, अ, संख्या के अंक हैं, संख्या ज्ञात करो। तो बेटा A B C D E किसी स-, ये पांच अंकों की संख्या हो गई, ये बाएं से दाएं लिखा हुआ है, यानी कि पहले मेरे दोस्तों आपका ए है, फिर बी है, फिर सी है, फिर डी है, फिर ई है, ये पांच अंकों की संख्या है। तो बताओ संख्या क्या होगी, जल्दी से जवाब देंगे।
ध्यान सुनेगा, पहले बेसिक कंसेप्ट समझते हैं। जैसे मैंने आपके सामने एक संख्या लिखी दो अंकों की 73, तीन होता है इकाई का अंक, सात होता है दहाई का अंक। तो लिखने का तरीका क्या है कि तीन में तो एक से गुणा होती है, सात में दस से गुणा होती है, दस से, टेन से मल्टीप्लाई होती है। हमने आपके सामने मेरे दोस्तों एक संख्या लिखी तीन अंकों की तीन सौ चौवन, चार इकाई का अंक है, पांच दहाई का अंक है, तीन सैकड़े का अंक है। तो भैया इकाई के अंक में एक से गुणा होती है, दहाई के अंक में दस से गुणा होती है, और मेरे प्यारे भाई सैकड़े के अंक में सौ से गुणा होती है। तब जाके संख्या बनती है बेटा 350 प्लस चार तीन सौ चौवन। ये बेसिक मीनिंग है। तीन पांच चार के बीच में मल्टीप्लाई नहीं है, चार में एक से गुणा है, पांच में दस से गुणा है, तीन में सौ से गुणा है। इसी बात को शॉर्ट में लिखने का तरीका है ये तीन सौ चौवन। अगर आपके पास ये संख्या है ए बी सी डी ई जो बाएं से दाएं लिखी गई है पांच अंकों की, तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है बेटा ये वाला ऑप्शन। इकाई के अंक में एक से गुणा होगी, डी में दस से गुणा होगी, सी में सौ से गुणा होगी, बी में दस की पावर तीन से गुणा होगी, ए में दस की पावर चार से गुणा होगी। तो बी ऑप्शन इस सवाल का सही आंसर है। यानी कि बिल्कुल बेसिक जो है क्वेश्चंस railway में आते हैं, इनकी आपको प्रैक्टिस करनी है बच्चों। अगला सवाल, सवाल नंबर है तेरह, निम्न में से किस संख्या का वर्गमूल अपरिमेय है? अपरिमेय। चलो, the square root of which of the following number is irrational. Irrational मतलब अपरिमेय संख्या, यानी कि अशांत दशमलव, जो किसी भी पैटर्न को बार बार रिपीट ना करता हो, ठीक है मेरे दोस्तों, जिसमें किसी भी अंक की पुनरावृत्ति ना होती हो, जिनका एग्जैक्ट मान ना लिखा जा सकता हो, जिनको फ्रैक्शन के रूप में ना लिखा जा सकता हो। देखो बच्चे, किसका वर्गमूल अपरिमेय है? अगर आप किसी भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर का वर्गमूल निकालेंगे, एग्जाम्पल के लिए मेरे दोस्तों दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर, इसका वर्गमूल निकालेंगे सोलह आसानी से निकल जाएगा। अगर आप किसी नॉन परफेक्ट स्क्वायर का निकालेंगे, जैसे कि अंडर रूट दो का, रूट दो एक परफेक्ट, दो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, तो दो का अंडर रूट अपरिमेय नंबर आएगा 1.414 अप्रोक्स में आएगा मेरे प्यारे भाई। यानी कि बेसिकली मुझे ये बताना था कि इनमें से कौन सी संख्या परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है। कि अगर संख्या पूर्ण वर्ग होगी तो उसका अंडर रूट आसानी से निकल जाएगा, रैशनल नंबर, परिमेय संख्या। और अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है, जैसे कि अंडर रूट दो तीन चार, दो तीन पांच सात, इनका अंडर रूट निकालेंगे तो रैशनल नंबर आएगा।
तो मेरे प्यारे भाई, मैं देखते बता सकता हूं कि यह नंबर कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं बन सकता कि एंड में जीरो आ रहा है, जीरो के बाद चार आ रहा है। देखो, अगर आप किसी भी संख्या का स्क्वायर करते हो जिसके एंड में जीरो है, तो स्क्वायर करने पर लास्ट में हमेशा डबल जीरो होंगे, डबल जीरो। ऐसा नहीं हो सकता कि किसी संख्या में इकाई का अंक तो जीरो हो फिर जीरो ना हो, ये परफेक्ट स्क्वायर कभी बन ही नहीं सकता। परफेक्ट स्क्वायर तभी बन सकता है जब जीरो अगर लास्ट में आ रहा है तो दो बार आए, दो से कम ना आए। तो ये नंबर कभी पूर्ण वर्ग है ही नहीं, तो इसका वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या आएगा। ए ऑप्शन इसका उत्तर है, ए ऑप्शन इसका ठीक आंसर है जी। The sum of three distinct prime number is चालीस। तीन अलग अलग अभाज्य संख्याओं का योग चालीस है, इन अभाज्य संख्याओं का गुणनफल क्या है? तीन अलग अलग अभाज्य संख्याएं हैं जिनको जोड़ के चालीस आता है, इन अभाज्य संख्याओं का गुणनफल क्या है? तो मुझे अभाज्य संख्या पता करनी पड़ेगी। देखो बच्चों, तीन प्राइम नंबर हैं, इनको जोड़ के चालीस आता है मेरे प्यारे भी, चालीस, फोर्टी आता है, चालीस। बात सुनना, बात को समझिएगा बच्चे। अब मुझे तीनों अभाज्य संख्या पता करनी है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। चालीस क्या है? चालीस एक सम संख्या है, इवन नंबर है, एक सम संख्या है, दो से कटने वाला। आपको पता है अभाज्य संख्या क्या सी होती है जो या तो खुद से कटे और या एक से कटे। जैसे दो एक अभाज्य संख्या, एक प्राइम नंबर है, क्योंकि दो या तो वन से कटता है या खुद दो से कटता है। दो के बाद तीन प्राइम नंबर है, पांच है अभाज्य संख्या है, सात अभाज्य संख्या है, नौ अभाज्य संख्या नहीं है क्योंकि नौ एक तीन नौ से कट जाता है। अभाज्य संख्या के केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, ग्यारह से कटता है, ग्यारह मेरे दोस्तों अभाज्य संख्या है, तेरह, ये सब जो है अभाज्य संख्याएं हैं। यानी कि सभी अभाज्य संख्याएं, सभी प्राइम नंबर ऑड होते हैं सिवाय दो के। दो अकेला ऐसा मेरे दोस्तों प्राइम नंबर है जो इवन है, जो एक सम संख्या होने के साथ साथ अभाज्य संख्या भी है, वो केवल दो है बच्चे। तो तीन अभाज्य संख्याओं को जोड़ के चालीस आ रहा है। अगर मैंने तीनों अभाज्य संख्याएं ऑड नंबर ले लिए, विषम संख्या, विषम संख्या और विषम संख्या, तो आपको पता होना चाहिए कि तीन विषम संख्याओं को जोड़ के विषम ही आएगा। विषम में ऑड में ऑड जोड़ेंगे, ऑड नंबर इवन नंबर होगा, इवन में ऑड जोड़ेंगे मेरे दोस्तों तो ऑड ही आएगा। आप किन्हीं को भी जोड़ लो, जैसे आपने तीन पांच सात को जोड़ा तो तीन पांच आठ, तीन पांच आठ सात पंद्रह ऑड नंबर आएगा।
लेकिन हमको इन तीनों का योग एक इवन नंबर चाहिए, तभी हो सकता है जब इन तीनों प्राइम नंबर में से कोई एक संख्या इवन रहे। क्योंकि मेरे दोस्तों विषम संख्या में विषम संख्या जोड़ेंगे सम संख्या आएगा, इवन नंबर में इवन नंबर जोड़ेंगे तो ही जाके इवन नंबर बन पाएगा। तो ये मेरी मजबूरी है कि मुझे इन तीनों प्राइम नंबर में से एक संख्या इवन लेनी पड़ेगी और एक ही प्राइम नंबर इवन होता है दो, यानी कि बाकी के दोनों प्राइम नंबर ऑड होंगे और उनका योग कितना होगा, थर्टी वन होगा, इकतीस, इकतीस होगा, सॉरी उनका योग होगा थर्टी एट, अड़तीस दो चालीस होता है ना, अड़तीस दो चालीस, ठीक है ना। किन्हीं भी दो ऑड नंबर को जोड़ेंगे इवन आता है, इवन में इवन नंबर जोड़ते हैं इवन आएगा चालीस। ये लॉजिक है इस सवाल को करने का। अब आप मुझे बताओ बाकी के दो प्राइम नंबर क्या होंगे। अब मुझे यहां से हिट एंड ट्रायल अंदाजा मारना पड़ेगा कि भाई अगर मैं तीन मानता हूं तो ये पैंतीस हो जाएगा, लेकिन पैंतीस तो प्राइम नंबर होता नहीं है, तो मेरा अंदाजा गलत है। चलिए अगर मैं पांच मानता हूं अगला प्राइम नंबर तो तैंतीस हो जाएगा, पांच और तैंतीस तो मेरे दोस्तों तैंतीस प्राइम नंबर नहीं, ये भी गलत है। मेरे प्यारे भाई अगर मैं इसको सात मानता हूं तो इकतीस लेना पड़ेगा, सात और इकतीस अड़तीस होता है ना, सात और इकतीस को जोड़कर अड़तीस बनना चाहिए, और ये सात और इकतीस दोनों ही अभाज्य संख्या आ गई, यानी कि मेरा अंदाजा एकदम सही बैठ गया। अभाज्य संख्याओं का बच्चे कोई फॉर्मूला नहीं होता कि फॉर्मूला लगाओ खटाक से उत्तर आ गया। यहां तो आपको common sense, hit and trial, अंदाजा ही मारना पड़ता है। तो यानी कि हमें यह पता चल गया मेरे प्यारे बच्चे कि दो अभाज्य संख्या मैंने चेक कर कर देखा, तीन रख के देखा, पांच रख के देखा, फाइनली सात पे सेट हो गया। सात और इकतीस है, ये तीनों अभाज्य संख्याएं हैं। इनका आपसे गुणनफल पूछा है तो दो गुणा सात गुणा इकतीस क्या आएगा बेटा, तो दो सत्ते चौदह, चार एकम चार, एंड में चार आएगा, तो आंसर है चार सौ चौंतीस। डी ऑप्शन ठीक है, डी ऑप्शन। अच्छा सवाल था, आगे चलेंगे बच्चों। बताओ जी, सवाल नंबर है आपके सामने पंद्रह। डिविजिबिलिटी रूल से बहुत सवाल railway में आते हैं। बोला है, सवाल बोला है यदि आठ अंकों की संख्या three x five four seven nine Y four अट्ठासी से भाग है, विभाज्य है, और आठ अंकों की संख्या नौ से विभाज्य है, तो three x plus two y minus z का अधिकतम संभव मान, मान नहीं पूछा, मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू आपसे पूछी है, मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है।
देखो मेरे प्यारे बच्चों, ये संख्या 88 से डिविजिबल है, ये संख्या 9 से डिविजिबल है। इसका मैक्सिमम मान, मैक्सिमम तभी आएगा जब x मैक्सिमम हो, y भी मैक्सिमम हो और ये घटा रहे हैं, z कम से कम हो, कम से कम घटाया जाए। बच्चों ये जो संख्या आपके सामने लिखी हुई है ये 88 से कटती है। 88 का मतलब होता है 8 गुणा ग्यारह, 8 और 11 दोनों ही आपस में सहभाज्य हैं। अगर कोई संख्या 88 से कटती है तो वो संख्या 8 से भी भाग होनी चाहिए, 11 से भी भाग होनी चाहिए। 88 का नियम तो जानते नहीं, पर 8 और 11 का जानते हैं। भाई अगर ये संख्या 88 से भाग हो रही है तो 8 से भाग होनी चाहिए, और 8 का नियम यह कहता है कि लास्ट के 3 अंक 8 से कटने चाहिए। लास्ट के 3 अंक, लास्ट के 3 अंक है 9, वाई और 4, ये लास्ट के 3 अंक हैं। बताओ y की जगह मैं क्या रखूं कि ये 8 से कट जाए, y की जगह मैं क्या रखूं कि 8 से कट जाए, क्या y की जगह रखूं कि 8 से कट जाए। देखो 9 वाई चार को आप ऐसे लिख सकते हो 800 प्लस वन वाई चार, आठ सौ में आठ सौ में 100 समथिंग जोड़ेंगे तभी तो 900 आएगा। भाई 900 का क्या मतलब है, 800 प्लस 100 समथिंग होता है। इस नाइन वाई फोर में से 800 अलग निकाल लेंगे तो 154 ही तो बचेगा। भाई ये नंबर तो 8 से कट ही गया, यानी कि केवल ये नंबर 8 से कटना चाहिए। तो बताओ y की जगह क्या रख सकता हूं मैं, 0, तो 104 कट जाएगा 8 से, फिर अगला 4 144 भी 8 से कट जाएगा, फिर एक सौ चौरासी भी 8 से कट जाएगा, यानी कि y की 3 वैल्यू आएंगी 0, 4 और 8। भाई y का सबसे छोटा मान आएगा 0, 104 8 से कटता है। फिर अगला देखो 4 4 ऐड करके आएगा, बीच में है ना y में 0 में 4 ऐड करेंगे 144 8 से कटता है 18 बार, एक सौ चौरासी भी 8 से कटता है 23 बार। लेकिन मुझे मैक्सिमम मान निकालना है इस एक्सप्रेशन का, तो y की जो मैक्सिमम वैल्यू आई है वो 8 आई है। Y का जो मैक्सिमम मान आया है ना बेटे वो 8 आया है, 8। तो मैं यहां पे मेरी मजबूरी है कि y की वैल्यू को 8 लिया जाए। अब बच्चों ये संख्या जो है 88 के साथ साथ 11 से भी कटती है। अब 11 का नियम आप जानते हैं कि जो ऑड प्लेसेस पे, विषम स्थानों पे और सम स्थान पे जो नंबर्स आ रहे हैं उनको जोड़ लो। तो जोड़ लो बेटा, 3 5 8 7 15 प्लस वाई, 3 5 8 7 15 और y की मैक्सिमम वैल्यू मैंने 8 निकाल ली, 8, 3 5 8 7 15, 15 और 8 23। अब इवन प्लेस पे जो आ रहे हैं उनको ऐड कर लीजिए बच्चों, x जमा चार नौ तेरह चार सत्रह, सत्रह प्लस x आ गया है ना। तो मैंने विषम स्थान पे और सम स्थान पे जो अंक आ रहे हैं उनको जोड़ लिया। अब इनका डिफरेंस, इनका डिफरेंस बच्चों या तो जीरो बनना चाहिए, इनका डिफरेंस या तो जीरो आना चाहिए या 11 का कोई कटने वाला 11 22 33 ही आना चाहिए।
और देखो ये एक्स वाई जेड क्या है, ये सब सिंगल डिजिट संख्या है। एक्स वाई जेड का मान जीरो से नौ के बीच में रहेगा, जीरो या नौ से बड़ा नहीं हो सकता बच्चे, जीरो नौ के बीच में रेंज आनी चाहिए। तो अगर ये जीरो बनाना है तो एक्स की वैल्यू मुझे क्या लेनी पड़ेगी, छह, सत्रह छह तेईस, यानी कि यहां से y की अगर मैं मैक्स वैल्यू आठ लेता हूं तो x का मान छह आ जाएगा, सिक्स ना, सत्रह छह तेईस में से तेईस घटाएंगे जीरो, तो x का मान तो छह आ गया। अब मुझे निकालना है z का मान। बच्चों अगर ये संख्या नौ से भाग होती है तो अंकों का योग नौ का नियम है, अंकों का योग नौ से कटना चाहिए। अंकों का योग निकालो, पांच चार नौ, उसके बाद मेरे दोस्तों नौ, उसके बाद दो और एक तीन और तीन छह दो आठ, वन प्लस जेड आ गया, सॉरी दो और एक तीन, तीन छह दो आठ, आठ प्लस जेड आ गया, ये ना पांच चार पांच नौ, नौ कट गया। ये डिजिटल सम आया है। कोई संख्या नौ से तभी कटेगी जब उसका डिजिटल सम नौ हो मेरे प्यारे भाई, डिजिटल सम नौ हो, ठीक है। तो मैं यहां से z की वैल्यू क्या ले सकता हूं, वन, z का मान वन आ गया। Z का मान दस भी लिया जा सकता है, आठ दस अट्ठारह भी डिजिटल सम नौ होता है, लेकिन प्यारे बच्चे z की वैल्यू दस नहीं हो सकती, वन ही आप ले सकते हो। तो z का मान वन आ गया, ये वैल्यू हम यहां रख देते हैं। x की जगह छह, छह तीन अट्ठारह, y की जगह आठ, आठ दूनी सोलह, अट्ठारह प्लस सोलह चौंतीस, z का मान एक, चौंतीस में से एक घटाएंगे तैतीस, तो इसकी जो अधिकतम वैल्यू आएगी ये बी ऑप्शन दिख भी रहा है थर्टी थ्री। काफी अच्छा सवाल था ये CGL लेवल का जो railway में आया है, हल्का सवाल नहीं कहा जाएगा बच्चों इसे। आगे चलते हैं, सवाल है यदि पांच अंकों की संख्या आपके सामने है six double eight X Y, ये पांच अंकों की संख्या है बच्चों six double eight X Y, ये संख्या ग्यारह और इक्कीस से विभाज्य है तो आठ एक्स माइनस तीन वाई प्लस एक्स वाई का मान क्या है। ये सवाल दो हज़ार बीस और इक्कीस में SSC में भी वायरल रहा है। ये सवाल ग्रुप डी के पेपर में आया है दो हज़ार बाईस में, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और इसकी बेस्ट ट्रिक, बेस्ट ट्रिक मैं आपको बताऊंगा क्या है बेटा। यदि ये पांच अंकों की संख्या six double eight X Y ग्यारह और इक्कीस से डिविजिबल है, ऐसा भी देख सकता है कि ये पांच अंकों की संख्या तीन सात और ग्यारह से कटती है, ऐसा भी दे सकता है, तो इसका मान क्या है, क्योंकि तीन और सात का गुणा इक्कीस ही होता है, ये भी देता है। बच्चों अगर ये संख्या ग्यारह से भी कट रही है, इक्कीस से भी कट रही है, तो ये संख्या ग्यारह गुणा इक्कीस यानी कि ग्यारह गुणा इक्कीस क्या आएगा बेटा? दो सौ दस और इक्कीस, दो सौ इकतीस से भी कटनी चाहिए। ये जो संख्या है six double eight X Y, ये संख्या दो सौ इकतीस से भी भाग होनी चाहिए। अगर ग्यारह से कट रही है, इक्कीस से भी कट रही है, तो ग्यारह इक्कीस के गुणनफल से भी कटेगी। यानी कि मुझे दो सौ इकतीस का ऐसा मल्टीपल या गुणक देखना है जो इसके नजदीक हो, इसके नजदीक, इसके नजदीक मतलब six double eight double zero के आसपास। मुझे दो सौ इकतीस का एक ऐसा मल्टीपल देखना है जो इस संख्या के नजदीक हो, ऐसा मल्टीपल देखना है। तो ये नंबर है अड़सठ हजार आठ सौ, अड़सठ हजार। ठीक है बच्चे, देखो बच्चों दो सौ इकतीस का ऐसा मल्टीपल जो इसके नजदीक हो, six double eight X Y के नजदीक हो, तो आप मुझे बताओ दो सौ इकतीस का दुगुना तो चार सौ बासठ होता है। अगर मैं दो सौ इकतीस का तीन गुना करूं तो कितना आएगा? छह सौ तिरानवे, सिक्स नाइनटी थ्री। लेकिन ये तो तीन अंक है, ये पांच अंकों की संख्या है, दो जीरो चिपका देते हैं। मैं देखती बता सकता हूं कि बच्चों ये जो संख्या है ये दो सौ इकतीस का मल्टीपल है और लगभग मैं इसके नजदीक पहुंच गया, लगभग मैं six double eight X Y के नजदीक पहुंच गया। हालांकि ये six double eight X Y है, ये six nine three double zero लगभग पांच सौ ज्यादा है, आठ सौ में पांच सौ जोड़ूंगा तब तीन सौ पहुंचता है। तो यानी कि मेरे को कम करना पड़ेगा, मुझे इतना कम करना पड़ेगा कि यहां पर आठ आ जाए। क्या करें, दो सौ इकतीस के मल्टीपल में किसी से भी गुणा करो रहेगा दो सौ इकतीस का मल्टीपल। ये बेस्ट तरीका है करने का, शॉर्टेस्ट मेथड है, लेकिन दिमाग थोड़ा ज्यादा लगाना पड़ेगा। अगर मैं इसमें से दो सौ इकतीस घटाता हूं तो बच्चों ये सिक्स नाइन ही रहेगा। अगर मैं दो सौ इकतीस का दुगुना, दो सौ इकतीस का दुगुना होता है चार सौ बासठ, अगर मैं इसमें से चार सौ बासठ घटाता हूं तो दस में से दो गया आठ, नौ में से छह गया तीन, बारह में से चार गया आठ, six eight three eight, six double eight three eight. ये एक ऐसी संख्या आ गई बच्चे, ये एक ऐसी संख्या आ गई जो दो सौ इकतीस का मल्टीपल है। ये संख्या दो सौ इकतीस से कटती है तीन सौ गुना, ये संख्या दो सौ इकतीस से कटती है डबल। अगर मैं इनको घटाऊंगा तो ये संख्या भी दो सौ इकतीस यानी कि ग्यारह और इक्कीस से कटने वाली होगी। ये संख्या आ गई six double eight three eight. संख्या बोली थी six double eight X Y, यानी कि एक्स की जगह तीन लिखा है और वाई की जगह आठ लिखा है। एक्स का मान तीन है, वाई का मान आठ है, आपसे ही पूछा, यहां रख दो, एक्स की जगह तीन रखेंगे, तीन अट्ठे चौबीस, वाई की जगह मेरे दोस्तों आठ रखेंगे, आठ तीन चौबीस, और एक्स इंटू वाई कितना आ जाएगा बेटा, तीन अट्ठे चौबीस, है ना। ये सब कैंसिल आउट हो गया। चौबीस इस सवाल का आंसर है B option. Very nice question, अच्छा सवाल है।
आगे सवाल नंबर है 17। जी देखो NUMBER SYSTEM के ही सवाल ज्यादा हैं, मैं आप, आप देख भी रहे हैं कि मैं आपको ज्यादातर क्वेश्चन NUMBER SYSTEM के ही करवा रहा हूं, ठीक है। यदि P एक अभाज्य संख्या है और P Q स्क्वायर को भाग देता है तो P आवश्यक रूप से विभाजित नहीं करेगा, इन चारों विकल्पों में से बताना है। देखो पहली बात तो P एक प्राइम नंबर है, P एक प्राइम नंबर है और ये जो संख्या P है ये Q स्क्वायर को डिवाइड करता है, ये जो संख्या P है ये Q स्क्वायर को डिवाइड करता है, डिवाइड करता है। अगर P एक प्राइम नंबर है, P Q के स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो जाहिर सी बात है जो P है ये Q को भी डिवाइड करेगा, Q को भी डिवाइड करेगा। P जो है वो Q को भी डिवाइड करेगा। नहीं समझे, जैसे मैंने सात एक प्राइम नंबर ले लिया, सात, सात एक प्राइम नंबर है। अब सात एक प्राइम नंबर है, सात जो है 21 के स्क्वायर को डिवाइड करता है बेटा, 21 का स्क्वायर होता है 441, 441 को सात से भाग करेंगे डिवाइड होगा। लेकिन क्यों, क्यों डिवाइड होगा? डिवाइड इसलिए होगा क्योंकि ये जो नंबर 21 है इसमें ऑलरेडी सात छुपा हुआ है। अगर मैं इसका अंडररूट भी लेता हूं 21 तो भी तो ये सात से भाग होगा। यानी कि अगर क्यू स्क्वायर पी से भाग होता है, चूंकि पी प्राइम नंबर है इसलिए ये हो पाया, तो क्यू भी पी से भाग हुआ। अगर क्यू भाग हो रहा है तो क्यू का तीन गुना भी भाग होगा, क्यू भी भाग होगा। अगर क्यू स्क्वायर पी से भाग हो रहा है तो क्यू स्क्वायर का दुगना भी भाग होगा, लेकिन क्यू प्लस वन पी से भाग नहीं हो पाएगा भाई, क्योंकि अगर 21 सात से भाग हो रहा है तो जरूरी थोड़ा ना कि 21 में एक जोड़ दूं 22 सात से भाग हो जाए, ऐसा जरूरी नहीं है। तो बी ऑप्शन यहां पर एकदम गलत हो जाएगा। टेक्निकल और इजी सवाल है बच्चों, एग्जाम्पल अगर कुछ ना समझ में आए तो एग्जाम्पल ले लिया करो, पर आपको अपने आप चीजें क्लियर हो जाएंगी। सवाल है NUMBER SYSTEM का अगला, जब 43 को मेरे प्यारे भाई x से भाग दिया जाता है तो शेषफल x माइनस पांच होता है। जब 43 को x से भाग दिया जाता है तो शेषफल x माइनस पांच होता है। यदि x एक प्राकृतिक संख्या है तो x के कितने हल होंगे? Same to same question UP constable के पेपर में भी आया था मेरे दोस्तों। बोला है जब 43 को x से भाग देते हैं तो शेषफल x माइनस पांच है, x एक नेचुरल नंबर है, तो आप मुझे बताओ x के कितने हल होंगे?
देखो मेरे प्यारे भाई, 43 को मेरे प्यारे बच्चों जब हम भाग देते हैं किससे, x से, तो भाग देने पर जो शेषफल बताया है वो x minus पांच बताया है। मैंने मान लिया कि जब 43 को x से भाग देते हैं तो क्यों बार भाग गया, क्यों बार डिवाइड हुआ। बच्चों अगर ऐसा है तो 43 क्या होगा आप मुझे बताओ, 43 क्या होगा? तो 43 का जो मान आएगा डिवाइजर इंटू कोशेंट यानी कि x into Q plus remainder. Remainder कितना, शेषफल कितना बचा, x minus पांच आपका शेषफल बचा। यही नियम है। अगर माइनस पांच उधर जाएगा तो तैतालीस पांच अड़तालीस हो जाएगा बराबर x कॉमन और ब्रैकेट में बचेगा जी q plus one, ये बचेगा क्यों, तो x q plus x है, x common ले लिया। मुझे x का मान निकालना है तो x का मान जो आएगा वो आएगा 48 बटे q plus one, अड़तालीस बटे q plus one ये आएगा। अब सवाल में बोला है x एक नेचुरल नंबर है, x एक नेचुरल नंबर है, x एक प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या होती है one two three four five six seven, ये सब प्राकृतिक संख्याएं होती है मेरे प्यारे बच्चे। अब एक बात बताओ, x नेचुरल नंबर कब आएगा? जब ये 48 q plus one से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए, यानी कि जो नीचे वाली संख्या है, जो नीचे वाली संख्या है q plus one, अगर ये 48 को पूरा पूरा भाग कर देगी 48 को, तो x नेचुरल नंबर आएगा। अगर जैसे नीचे वाली संख्या सपोज मैंने ले ली सैंतीस, अड़तालीस नीचे वाली संख्या को मैंने सैंतीस ले लिया तो अड़तालीस सैंतीस से भाग ही नहीं होगा, तो x नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्या आएगा ही नहीं। तो जो नीचे संख्या लिखी हुई है q plus one, ये मुझे ऐसी लेनी पड़ेगी कि 48 को पूरा पूरा भाग कर दे। तो नीचे वाली जो संख्या मैं क्या ले सकता हूं, 48, मैं 48 ले सकता हूं, है ना। कि अगर मैं 48 को 48 से भाग दूंगा मेरे प्यारे भाई एक्स वन आ जाएगा, है बच्चों, x का मान क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। लेकिन एक यहां पे समस्या है मेरे प्यारे भाई, समस्या ये है, ये चीज भी आपको देखनी है कि जब 48 को x से भाग देते हैं तो शेषफल x माइनस पांच आता है, x एक नेचुरल नंबर है। अगर शेषफल x माइनस पांच आ रहा है, देखो शेषफल कभी भी निगेटिव में नहीं हो सकता, शेषफल जो है मेरे दोस्तों हमेशा ही पॉजिटिव होना चाहिए या फिर जीरो होना चाहिए। शेषफल मेरे दोस्तों कभी भी मेरे प्यारे बच्चों निगेटिव नहीं आ सकता, यानी कि x का जो मान होगा या तो पांच से बड़ा होगा या पांच के बराबर होगा, x का मान पांच से छोटा नहीं हो सकता। अगर सपोज आपने x का मान दो ले लिया तो शेषफल क्या आ जाएगा, दो माइनस पांच माइनस तीन, जो कि गड़बड़ है। तो मुझे मेरी मजबूरी है कि मुझे x की वैल्यू को पांच से बड़ा लेना पड़ेगा। तो आप बताओ नीचे वाली संख्या को आप क्या क्या ले सकते हो। नीचे वाली संख्या को आप मेरे दोस्तों यहां पर वन ले सकते हो। अगर आपने नीचे वाली संख्या क्यू को जीरो ले लिया, सपोज आपने क्यू को जीरो ले लिया तो अड़तालीस बटे एक अड़तालीस हो जाएगा, पॉसिबल है। आप नीचे वाली संख्या को दो ले सकते हो, अड़तालीस बटे दो चौबीस, पॉसिबल है। नीचे वाली संख्या को तीन ले सकते हो, अड़तालीस बटे तीन सोलह, पॉसिबल है। नीचे वाली संख्या को आप चार ले सकते हो, अड़तालीस बटे चार बारह, पॉसिबल है। पांच नहीं ले सकते क्योंकि अड़तालीस बटे पांच दशमलव में चला जाएगा, डेसिमल में पॉसिबल नहीं है। आप छह ले सकते हो मेरे दोस्तों, अड़तालीस बटे छह, एक्स का मान अगर मैं नीचे वाली संख्या को छह लूंगा तो एक्स का मान आठ आ जाएगा, पॉसिबल है। अगर आप सात नहीं ले सकते, अगर आप नीचे वाली संख्या को सात लोगे अड़तालीस बटे सात दशमलव में चला जाएगा। अगर आप नीचे वाली संख्या को आठ लोगे मेरे प्यारे भाई, अड़तालीस बटे आठ, एक्स का मान आ जाएगा, नीचे वाली संख्या को आपने आठ लिया तो एक्स का मान आ जाएगा छह, पॉसिबल है। नौ नहीं ले सकते मेरे प्यारे भाई, दशमलव में चला जाएगा, दस नहीं ले सकते, ग्यारह नहीं ले सकते, बारह। अगर आपने नीचे वाली संख्या को बारह लिया तो एक्स का मान चार हो जाएगा, अड़तालीस बटे बारह चार, जो संभव ही नहीं है। यानी कि आप यहां पे मेरे दोस्तों नीचे वाली संख्याओं की ये वैल्यू ले सकते हो, एक दो तीन चार पांच, नीचे वाली संख्याओं की छह वैल्यू ले सकते हो, तो एक्स के भी छह मान आएंगे। सी ऑप्शन आंसर है सी। नीचे वाली संख्या की यानी कि क्यू प्लस वन के छह अलग अलग आप मान ले सकते हो, तो एक्स की भी छह वैल्यू आएंगी। अगर आप नीचे वाली संख्या को वन लोगे भाई, क्यू को आप जीरो ले लो, सपोज क्वोशेंट जीरो आपने ले लिया, जीरो बार जा सकता है तो अड़तालीस आ जाएगा, दो लोगे बेटे चौबीस आ जाएगा, एक्स का मान तीन लोगे सोलह आ जाएगा, बारह आ जाएगा मेरे दोस्तों, ठीक है ना, बारह आ जाएगा और मेरे दोस्तों चौबीस आ जाएगा, सोलह भी आ जाएगा और यहां पे मेरे दोस्तों आपका छह आठ भी आ जाएगा, ठीक है। पांच से बड़ी रहनी चाहिए एक्स की वैल्यू, तो यहां पे टोटल एक्स के छह मान संभव हैं। आगे अगला सवाल, सवाल नंबर है उन्नीस, फिर एक खतरनाक सवाल रिमाइंडर का। रिमाइंडर के सवाल काफी ज्यादा पेपर में आते हैं। बोला किसी संख्या को एक भाजक से विभाजित करने पर सोलह शेषफल बचता है। सवाल पढ़ेंगे, किसी संख्या को एक भाजक से भाग देते हैं तो शेषफल सोलह बचता है। उसी संख्या के दुगने को उसी भाजक से भाग किया जाता है तो शेषफल तीन बचता है। उस भाजक का मान ज्ञात कीजिए, भाजक का मान क्या होगा। तो भैया जैसे मैंने मान लिया कि कोई संख्या n है और आप किसी संख्या को एक भाजक एक संख्या d से भाग देते हैं। मान लीजिए कोई संख्या n है, जब आप किसी संख्या को एक डिवीजर से भाग देते हैं तो भाग देने पर शेषफल सोलह आता है, शेषफल सोलह आता है, रिमाइंडर सोलह।
अगर आप उस संख्या के दुगुने को, अगर आप संख्या के दुगुने को मेरे प्यारे में ध्यान से सुनेगा, अगर आप संख्या के दुगुने को सेम डिवीजर से भाग दोगे, सेम डिवीजर से आपने संख्या का दुगना कर दिया तो रिमाइंडर भी, शेषफल भी दुगना आएगा, शेषफल भी सोलह का दुगना आना चाहिए बत्तीस, शेषफल भी बत्तीस आना चाहिए मेरे प्यारे भाई। ये बात सुनिएगा बच्चे, अगर आप किसी संख्या को डिवीजर डी से भाग देते हैं तो सोलह आता है शेषफल। अगर आपने संख्या का दुगना करा डबल, डबल को उसी भाजक उसी डिवीजर से भाग दिया, तो अगर आपने संख्या का डबल कर दिया तो शेषफल भी डबल आना चाहिए बत्तीस। लेकिन सवाल में शेषफल कितना बचता है? तीन। शेषफल बत्तीस आना चाहिए था, पर एक्चुअली में शेषफल तीन बचा। बत्तीस को क्या लिख सकता हूं मैं? शेषफल तीन बचा, बत्तीस को लिख सकता हूं उनतीस प्लस तीन बत्तीस, यानी कि शेषफल केवल तीन बचा मेरे प्यारे भाई। यानी कि उनतीस कहां गया? ये जो उनतीस है ये डिवीजर से पूरा पूरा भाग हो गया मेरे दोस्तों, यानी कि जो डिवीजर है वो उनतीस का एक गुणनखंड है। डिवीजर एक ऐसी संख्या है, भाजक एक ऐसी संख्या है जिसने उनतीस को पूरा पूरा काट दिया। शेषफल बत्तीस आना चाहिए था लेकिन शेषफल तीन ही बचा, यानी कि जो उनतीस है ये इस डी से पूरा का पूरा भाग हो गया। तो डिवाइजर उनतीस का एक गुणनखंड होगा, उनतीस का गुणनखंड ना तेईस होता है, ना तिरपन होता है, ना इक्यावन है, उनतीस ही है, यही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन से कर लेंगे। वैसे भी आप जानते हैं कि जब आप किसी संख्या को डिवीजर से डी से भाग करते हैं तो भाग देने पर शेषफल सोलह आता है। शेषफल हमेशा भाग देने वाली संख्या से छोटा होता है। जैसे मैं किसी भी संख्या को सात से भाग दूं, सपोज सात से, तो से, क्या बच सकता है शेषफल? या तो जीरो आएगा, या एक आएगा, दो आएगा, तीन, चार, पांच, छह, सात से बड़ा थोड़ा ना आ सकता है शेषफल। शेषफल जो होता है हमेशा भाग देने वाली संख्या से छोटा होता है। अगर मैं डी से भाग दे रहा हूं, शेषफल सोलह आ रहा है, तो यानी कि डिवीजर जो होगा वो सोलह से बड़ा होगा, सोलह से बड़ा होगा, उनतीस का गुणनखंड होगा। एक ही आंसर है, एक ही ऑप्शन हो सकता है उनतीस। वेरी नाइस क्वेश्चन, आगे चलेंगे। सवाल है, यदि किसी संख्या और उसके रेसिप्रोकल का योग सात है तो नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सी संख्या हो सकती है? नीचे दिए गए विकल्पों में से आप इस सवाल को ऑप्शन से भी चेक कर करके बना सकते हैं। यह सवाल rrb ग्रुप डी के पेपर में आया है।
है ना। अच्छा सवाल है, मैं आपको वही सवाल करवा रहा हूं जो थोड़े से अलग हैं, हटके हैं, मस्ट do question है। भाई मैंने मान लिया कि कोई संख्या x है तो उसका व्युत्क्रम यानी कि रेसिप्रोकल क्या होगा, एक बटा एक्स। तो सवाल में कहा गया किसी संख्या और इसके व्युत्क्रम का जो योग है वो सात है, तो संख्या क्या हो सकती है। तो बच्चे अगर मैं यहां से या तो मैं ALGEBRA लगाऊं या मैं द्विघात समीकरण बना लेता हूं। अगर मैं x से गुणा कर दूं, x से गुणा तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर सात एक्स, ये इक्वेशन बन जाएगी। सात एक्स को मैं लेफ्ट साइड में लाता हूं तो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस वन बराबर जीरो, एक द्विघात समीकरण, एक क्वाड्रिक इक्वेशन बन गया बच्चों, और जो आपको सॉल्व करना पड़ेगा श्रीधराचार्य फॉर्मूला लगा के। श्रीधराचार्य फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, x बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का b माइनस माइनस प्लस सात plus minus under root b square minus four a c minus सात का स्क्वायर उनचास माइनस फोर ए सी करेंगे तो चार एकम चार, उनचास माइनस चार पैंतालीस बटे दो ये आएगा। तो यहां से x के दो वैल्यू आएंगी, दो वैल्यू आएंगी, सात प्लस माइनस पैंतालीस क्या होता है, पैंतालीस होता है नौ पंजे पैंतालीस, नौ का अंडर रूट तीन, तो सात प्लस माइनस तीन रूट पांच बटे दो आएगा बेटा, है ना। यानी कि ये आंसर नहीं है, ये नहीं है, सात तो पॉजिटिव होना चाहिए, है ना, सात रूट पांच नहीं आएगा, तीन रूट पांच आएगा, डी ऑप्शन। एक संख्या दे रखी है सात प्लस तीन रूट पांच बटे दो, ये आंसर है। बेसिक सवाल है, करेंगे बच्चे। अगला सवाल बनाएं जल्दी जल्दी। दो अंकों की एक संख्या इसके अंकों के योग के सात गुने के बराबर है। दो अंकों की एक संख्या है बेटा, और ये जो संख्या है इसके अंकों के योग का सात गुना है, ठीक है। अंकों के स्थान आपस में बदलने से जो संख्या है वो ओरिजिनल संख्या से 18 कम होती है। संख्या के अंकों का गुणनफल ज्ञात कीजिए। सवाल है ग्रुप डी के पेपर का 2022 में। जब भी बच्चे ऐसे सवाल को देखते हैं ना, वो क्या हो जाते हैं, भावुक, इमोशनल हो जाते हैं। वो सॉल्व करना शुरू करते हैं कि माना संख्या के इकाई का अंक एक्स है, दहाई का अंक वाई है, और बड़ी बड़ी क्वेश्चन बनाने लगते हैं। 90% ज्यादातर ऐसे क्वेश्चन मात्र ऑप्शन से ही हो जाते हैं, है ना। थोड़ा सा दिमाग लगा के बोला है, दो अंकों की एक संख्या, दो अंकों की एक संख्या अंकों के योग के सात गुने के बराबर है। यानी कि जो संख्या है मेरे दोस्तों, दो अंकों की एक संख्या जो है वो अंकों के योग का सात गुना है, ऐसा बोला गया है।
दो अंकों की जो संख्या है वो अंकों के योग का सात गुना है और अंकों को आपस में बदलने पर जो नई संख्या है वो ओरिजिनल संख्या से अट्ठारह कम है। तो दो अंकों की संख्या अंकों के योग का सात गुना है, तो संख्या यानी कि सात का मल्टीपल है। सात का मल्टीपल दो अंकों की कौन सी संख्या है? चौदह। लेकिन चौदह का उल्टा इकतालीस तो अट्ठारह कम नहीं हुआ। चौदह के बाद आता है अट्ठाईस, इक्कीस आता है, इक्कीस का उल्टा बारह, तो इक्कीस का उल्टा बारह तो नौ कम हुआ है। अगला आता है अट्ठाईस, अट्ठाईस का उल्टा बयासी तो नौ अट्ठारह कम नहीं हुआ। अट्ठाईस के बाद पैंतीस, पैंतीस का उल्टा तिरपन भी कम नहीं हुआ। अगला आता है बयालीस, ये बयालीस का उल्टा होता है चौबीस। अगर मैं बयालीस के अंकों को पलटूंगा तो चौबीस आएगा, यानी कि अगर संख्या बयालीस है, अंकों को पलटने से चौबीस आया तो संख्या बयालीस से चौबीस घटाएंगे, क्या अट्ठारह कम होगी? हाँ जी कम हो गई। बयालीस में से चौबीस घटाएंगे अट्ठारह आ रहा है, तो संतुष्ट हो गया। तो बेटा मैं एक दो बार हाथ पांव फेंक के मारूंगा और मैं तुरंत संख्या पकड़ लूंगा। अंकों के योग का सात गुना, संख्या सात का मल्टीपल होगी। मैंने सात का पहाड़ा दो चार बार चेक किया, बयालीस पे सेट हो गया, फोर्टी टू पे, यानी कि संख्या बयालीस है। बयालीस को बदलने से चौबीस आएगा, अंकों को बदलने से अट्ठारह कम हो जाएगा। संख्या बयालीस है, अंकों का गुणनफल चार दूनी मेरे दोस्तों आठ है। ये आंसर है डी ऑप्शन। और वैसे भी देख सकते हैं संख्या जो है अंकों के योग का यानी कि चार दो छह, छह का सात गुना है यानी कि बयालीस है, संख्या फोर्टी टू है। सवाल सॉल्व, दिमाग लगाओ। बयालीस सौ के गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। सवाल है rrb ntpc के पेपर का प्यारे दोस्त, है एनटीपीसी का गोरा सवाल आपके सामने है। देखो किसी भी संख्या के नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालने की ट्रिक क्या है, नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालने की सब बयालीस सौ है बच्चों, तो इसका अभाज्य गुणनखंड करो। बयालीस सौ को क्या लिख सकते हो, बयालीस गुणा सौ, सौ होता है पच्चीस चौका सौ, दो का स्क्वायर चार, चार गुणा पच्चीस सौ। बयालीस क्या होता है, छह सत्ते बयालीस, बयालीस होता है बेटा छह सत्ते बयालीस, दो तिया छह सत्ते बयालीस, ये होता है बच्चों, ठीक है ना। अब मेरे प्यारे बच्चे यहां देखेंगे, दो की जब दो स्क्वायर में गुणा होगी, दो का क्यूब आ गया, इंटू तीन आ गया बच्चे, इंटू पांच का स्क्वायर हो गया और सात हो गया। ये मैंने बयालीस के अभाज्य गुणनखंड कर ली, मतलब इससे ज्यादा नहीं तोड़ सकता मैं। अब मैं पांच को आगे नहीं ब्रेक कर सकता, सात को नहीं तोड़ सकता, तीन को नहीं तोड़ सकता। अब आपको ध्यान देना है पावर्स पे। यहां दो की पावर तीन है, तीन की पावर एक है, पांच की पावर दो है, सात की पावर एक है। आपको यहां पे निकालने की इसके गुणनखंड कितने, गुणनखंड निकालने के लिए पावर में एक ऐड करना है, तीन में एक ऐड करेंगे चार, है ना, एक में एक ऐड करेंगे दो, दो में एक ऐड करेंगे तीन, एक में एक ऐड करेंगे दो, पावर में एक ऐड करके मल्टीप्लाई कर दो, ये बयालीस सौ के टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स यानी कि कुल गुणनखंडों की संख्या आ गई चार दूनी आठ, तिया चौबीस, दूनी अड़तालीस, फोर्टी एट। तो बयालीस सौ के टोटल अड़तालीस गुणनखंड होते हैं बयालीस सौ के। ठीक है बच्चे, अगर जैसे मैं आपको एक्स्ट्रा जानकारी भी दूँ, अगर find the number of odd factors, अगर बयालीस सौ के विषम गुणनखंड पूछे होते, बताओ विषम, कि बयालीस सौ के विषम गुणनखंड कितने हैं, यानी कि जो जिनमें दो ना आता हो, तो भैया तो भी आपको यही टेक्निक लगानी है। ध्यान से सुनेगा मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपसे विषम गुणनखंड पूछे हैं तो केवल आपको इस पोर्शन पे ध्यान देना है, दो बाहर निकाल लीजिए, केवल आपको इस पोर्शन पे ध्यान देना है, इस वाले पोर्शन पे आपको ध्यान देना है। यहाँ पे इवन नंबर्स को, भाई विषम का मतलब जिनमें दो ना आता हो, तो इवन दो को इग्नोर कर दो मेरे प्यारे भाई, केवल आपको ऑड पे ध्यान देना है। पावर में एक ऐड करो, एक में ऐड, एक ऐड करेंगे दो, दो में क्या ऐड करेंगे तीन, एक में एक ऐड करेंगे दो, तो दो दूनी चार तिया बारह, तो बयालीस सौ के विषम गुणनखंडों की संख्या बारह आ जाएगी, चार तिया बारह। मुझे लगता है ये कंसेप्ट आप बहुत अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। आगे, how many prime numbers are included in the factorization of, ये संख्या दी हुई है, इसके गुणनखंड में कितनी अभाज्य संख्याएँ शामिल हैं, है ना। कभी-कभी गलत लैंग्वेज भी बोल देता है कि इसके कितने गुणनखंड अभाज्य हैं, जबकि सही लैंग्वेज यही है जो लिखी हुई है कि इसके गुणनखंड में कितनी अभाज्य संख्याएँ शामिल हैं, कितने प्राइम नंबर्स इंक्लूडेड हैं। तो बच्चे करना क्या है, पहले तो इसको और तोड़ो भाई, छह को और तोड़ा जा सकता है, छह का मतलब होता है दो तिया छह, पावर सात है तो दो की पावर भी सात हो जाएगा, तीन की पावर भी सात। ऐसी पैंतीस का मतलब होता है पांच सत्ते पैंतीस, पांच का क्यूब हो जाएगा, सात का क्यूब हो जाएगा बेटा। और ग्यारह को तो आगे तोड़ नहीं सकते, ग्यारह की पावर दस। तो प्यारे बच्चों हमने ये कर लिया, ठीक है। आखिर तक तोड़ना है जितना टूट सके। पूछा कितनी अभाज्य संख्याएँ शामिल हैं, कितनी अभाज्य संख्या, जब भी शामिल हो या पूछे इसके कितने गुणनखंड अभाज्य हैं, तो केवल पावर जोड़ लेनी है, सात सात चौदह, चौदह छह बीस और दस तीस, केवल आपको घात जोड़ लेनी है थर्टी, थर्टी सवाल का आंसर आएगा तीस। और भी बहुत सारे सवाल प्रीवियस ईयर में इस पर आ रखे हैं, केवल आपको पावर यानी कि घात ऐड कर लेनी है, थर्टी सही उत्तर होगा। आगे चलेंगे।
ओके, देखो बच्चों, railway में सवाल है ग्रुप डी के पेपर का 2022 में ये क्वेश्चन आया था, है ना। मैं केवल कंटेंट डिलीवर करने पे ध्यान दे रहा हूं, केवल पढ़ाने पे, बेवजह की बकैती आपको इस क्लास में नहीं मिलेगी। मैं रात को रिकॉर्ड कर रहा हूं 11 बजे क्लास, ठीक है भैया, और दिन भर पढ़ा पढ़ा के मेरा दिमाग भन्न हो चुका है, मुझे नहीं पता मैं क्या बोल रहा हूं, लेकिन फिर भी एक्सप्लेनेशन टू द पॉइंट होगी, कंसेप्ट टू द पॉइंट होगा दोस्त। ओके, ज्यादातर सवाल आते हैं रे-, railway में स्टेटमेंट चेक करने वाले, कौन सा सही है कौन सा गलत है, वो भी NUMBER SYSTEM में। Which of the following statement is not correct, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि तीन सही होंगे एक इनमें गलत होगा। There are only four single digit prime numbers, केवल चार एक अंकीय अभाज्य संख्याएँ, दो तीन पाँच सात, यानी कि चार ही सिंगल डिजिट प्राइम नंबर बनाए भगवान ने, बिल्कुल सही। दूसरा, there are infinitely many prime number, दुनिया में अनंत अभाज्य संख्याएँ होती हैं, बिल्कुल सी संख्याएँ अनंत है, उनमें अभाज्य भी अनंत ढूंढ सकते हो। एक अभाज्य संख्या के केवल दो गुणनखंड होते हैं, बिल्कुल सही, एक अभाज्य संख्या के दो गुणनखंड होते हैं, एक तो वो संख्या खुद और दूसरा वन। सभी अभाज्य संख्याएँ ऑड होते हैं, ये वाला गलत हो गया, सभी अभाज्य संख्याएँ ऑड नहीं होते। एक अभाज्य संख्या ऐसी है दो जो इवन होती है, तो भाई ये बात गलत कही है इसने, चौथी वाली, यही सवाल का आंसर भी हो जाएगा, चौथा विकल्प इसका गलत है। नेक्स्ट, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा को प्राइम नंबर्स का पेयर है? Which of the following, which of the options below gives a pair of co prime numbers. नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा सहभाज्य संख्याओं का जोड़ा है? को प्राइम नंबर जानते हैं, ऐसी दो संख्याएँ जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो वन के अलावा, जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन हो, जैसे कि पाँच और अट्ठारह को प्राइम पेयर है। पाँच अट्ठारह में कुछ भी कॉमन नहीं होता सिवाय वन के। मैं आपसे कहूँ पच्चीस और थर्टी टू दोनों ही दो ये को प्राइम संख्या है, पच्चीस बत्तीस में कुछ भी कॉमन नहीं है। लेकिन मैं आपसे लिख बोल दूँ कि छत्तीस और एट्टी टू क्या ये को प्राइम नंबर है? नहीं। क्यों? इनमें दो कॉमन है, छत्तीस और एट्टी टू में दो कॉमन है, ये को प्राइम पेयर नहीं है, ये सहभाज्य संख्याएँ नहीं है। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा पेयर है को प्राइम का? देखो बच्चे, एक सौ छियानवे और तीन सौ तैंतालीस, एक सौ छियानवे होता है चौदह का स्क्वायर, तीन सौ तैंतालीस है सात का क्यूब। मैं देखते ही पहचान गया दोनों में सात कॉमन है, यानी कि ये को प्राइम पेयर नहीं है।
ये सहभाज्य संख्याएं है ही नहीं क्योंकि दोनों में सात कॉमन है, ये आ जाते हैं। एक सौ इकसठ और एक सौ बानवे, बेटे एक सौ इकसठ का पहाड़ा बचपन से देखते आ रहे हैं, तेईस सत्ते एक सौ इकसठ, और एक सौ बानवे किससे कटता है? चार से, चार से, चार अट्ठे बत्तीस, सॉरी चार चौक सोलह और तीन चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तेईस सात है, चार अड़तालीस है, इन दोनों संख्याओं में कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी कि ये दोनों संख्याएं आपस में सहअभाज्य हैं। और मुझे ऐसे ही चेक करके देखना पड़ता है बच्चे, मैं इनका एचसीएफ निकाल के देखता हूं, या तो आप एचसीएफ निकाल के चेक करो या इस तरीके से गुणनखंड करके चेक करो। इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये दोनों सहभाज्य हो जाएंगी। अगला, निम्न में से कौन चौवालीस सौ से पूर्णतः विभाज्य है? चार विकल्प आपको दिए हैं, बोला इन चारों में से कौन सी संख्या चौवालीस से पूरी तरीके से भाग होती है। चौवालीस का नियम जानते हो? नहीं जानते, लेकिन इतना जरूर जानते हो कि चौवालीस होता है चार गुणा ग्यारह। अगर कोई संख्या चौवालीस से भाग होती है तो संख्या चार से भी भाग होनी चाहिए, ग्यारह से भी भाग होनी चाहिए। अगर संख्या चार से भाग होती है लास्ट के दो डिजिट चार से कटनी चाहिए। सारे ही विकल्पों के लास्ट के दो अंक चार से कट रहे हैं। अब मुझे चेक करना पड़ेगा ग्यारह के, क्योंकि ये सभी संख्याएं चार से भाग होती हैं। ग्यारह का क्या ग्यारह से भाग हो रहा है? ग्यारह का नियम अब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। सम और विषम स्थान पे जो अंक आ रहे हैं उनको जोड़ लो, एक पांच छह, छह तीन नौ, पांच दो सात दो नौ, तो नौ और नौ का डिफरेंस जीरो हो रहा है। ये संख्या ग्यारह से भाग होती है, ये संख्या ग्यारह से भी भाग हो रही है, चार से भी भाग हो रही है, तो चौवालीस से भी कटेगी। तो बेटे वन वाले ऑप्शन तो आएंगे ही आएंगे, यानी कि ये दोनों विकल्प तो हट गए, ये दोनों विकल्प तो हट गए। अब देखो वन के साथ या तो चार का पेयर है या तीन का, तो मैं दूसरी संख्या को चेक क्यों करूं, मैं तीसरी को चेक करता हूं। एक छह सात चार ग्यारह, पांच नौ चौदह चार अट्ठारह, भाई एक छह सात चार ग्यारह और नौ चार तेरह पांच अट्ठारह, इनका डिफरेंस सात आ रहा है। डिफरेंस या तो जीरो आना चाहिए, सात का, ग्यारह का मल्टीपल आना चाहिए, या डिफरेंस सात आ रहा है, तो ये संख्या मेरे दोस्तों नहीं कटेगी, ये ग्यारह से नहीं कटेगी, तो ये वाला विकल्प गलत हो गया, तो मेरे पास ये वाला विकल्प ठीक हो जाएगा। यानी कि अगर तीन विकल्प गलत हो गए तो चौथा सही होना ही चाहिए। ये संख्या ग्यारह से कटेगी कटेगी, एक छह सात नौ सोलह, पांच नौ चौदह दो सोलह, सोलह सोलह का डिफरेंस जीरो है, ये संख्या ग्यारह से भाग होती है। ठीक है, ऐसे करना होता है। सवाल है अगला कि यदि PQ एक दो अंकों की संख्या है, PQ दो अंकों की संख्या है, तो PQ माइनस QP निम्न में से किससे विभाज्य होगा? अगर PQ दो अंकों की संख्या है तो PQ और संख्या का उल्टा QP, इनका डिफरेंस किससे कटेगा? हमेशा नौ से कटेगा। भाई जैसे दो अंकों की संख्या है PQ, तो क्या होगा मेरे दोस्तों? इकाई के अंक में एक से गुणा, ढाई के अंक में मेरे दोस्तों दस से गुणा। अगर ये PQ है तो PQ क्या होगा? टेन पी प्लस क्यू, और इसके अंकों को जब मैं बदलूंगा तो क्या हो जाएगा? टेन क्यू प्लस पी। अब इनका जब मैं डिफरेंस लूंगा तो क्या आएगा? अभी nine P minus nine Q, nine into P minus Q आएगा मेरे प्यारे बच्चों। आप बोलोगे हाँ सर। यानी कि किसी भी संख्या और उसके अंकों को पलटने से प्राप्त संख्या का अंतर हमेशा नौ का मल्टीपल होगा, नाइन गुणा समथिंग आएगा, नौ का मल्टीपल नौ से कटेगा। अगर सपोज ये सवाल तो आ गया एनटीपीसी में, अगली साल इस बार ये सवाल आ जाए, प्लस है प्लस, तो ये बेटा क्या आ जाएगा? ग्यारह। यानी कि किसी भी दो अंकों की संख्या और उसके अंकों को पलटने से प्राप्त जो संख्या है वो हमेशा अंकों का योग ग्यारह से कटेगा। किसी भी संख्या और दो अंकों की और उसके अंकों को पलटने से जो नई संख्या बनेगी उनका योग हमेशा ग्यारह से भाग होता है। ठीक है बच्चों, मजा आ रहा है सवाल करने में? अगर आपको मजा आ रहा है तो वीडियो को साथ-साथ जो है शेयर करते चलें, लाइक तो करना ही और कमेंट भी करना है। 61, 62, 63 डॉट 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 69 के गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा? देखो इकाई का अंक निर्भर करता है इकाई के अंक की कैलकुलेशन पे। लगातार संख्याएं इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, पैंसठ पकड़ लो, पैंसठ में आता है पांच, पांच ही किसी भी नंबर में गुणा करते रहो, या तो जीरो आएगा एंड में या फिर पांच आएगा। अगर जैसे पांच का प्यार दो के साथ बनेगा, इकाई का अंक क्या बन जाएगा? जीरो। बात खत्म, मुझे बाकी बसड़ चेक करने की जरूरत नहीं है। हाँ अगर सवाल ये आ जाए कि ये सवाल आ गया फिफ्टी वन इंटू फिफ्टी थ्री है ना, ये कर लेते हैं forty nine into fifty one into fifty three dot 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 ninety seven. बताओ इसके इकाई का अंक क्या है, इसका यूनिट डिजिट क्या है, ये ये संख्या आ गई, बताओ इसके इकाई का अंक क्या है। तो बेटा ऐसा नहीं कि पूरी गुणा करते रहें, उनचास, इक्यावन, तिरपन के बाद आएगा पचपन, पांच आ रहा है। अब ये सारे ही ऑड नंबर है, कोई इवन नंबर तो है नहीं। अब पांच की ऑड नंबर में कितने भी गुणा करो पांच ही आएगा, पांच तिया पंद्रह पांच, पांच एकम पांच, पांच नम पैंतालीस पांच, कितनी भी गुणा करते रहो लंबी चौड़ी, अगर पांच की ऑड नंबर में गुणा करोगे तो इकाई का अंक पांच ही बनेगा। ये सवाल फ्यूचर ईयर में बनने लायक है। ठीक है भाई जी, अगला क्वेश्चन करेंगे भाई। मान लीजिए कि x बराबर पचपन की पावर सौ, पचपन की पावर एक सौ एक प्लस पचपन की पावर एक सौ दो है, तो निम्न में से कौन सी अभाज्य संख्या, कौन सा प्राइम नंबर x का फैक्टर नहीं है? तो भाई पहले तो आपको x को सॉल्व करना पड़ेगा। बेस से में पचपन, तो यहाँ से पचपन की पावर सौ कॉमन आ जाएगा ना, फिफ्टी फाइव की पावर हंड्रेड। क्या बचेगा ब्रैकेट में? पचपन की पावर सौ कॉमन लेंगे तो वन बचेगा, ये बचेगा पचपन की पावर एक और ये बचेगा पचपन का स्क्वायर। वैसे पचपन का स्क्वायर क्या होता है बेटा? पच्चीस और पांच का नेक्स्ट नंबर छह से गुणा करो, तीन हजार पच्चीस, तीन हजार पच्चीस आएगा। तीन हजार पच्चीस में पचपन जोड़ूंगा तो कितना आएगा? तीन हजार अस्सी, अस्सी में एक जोड़ूंगा तो तीन हजार इक्यासी, थ्री जीरो एट वन आएगा। क्लियर है? अब बताओ पचपन में ग्यारह आता है तो ग्यारह से कट जाएगा। तीन हजार इक्यासी में मेरे दोस्तों आठ और एक नौ तीन बारह, देखो नंबर तीन से भी कट रहा है, क्या मतलब है इसका? तीन गुणा एक हजार सत्ताईस, three into one zero two seven, यानी कि देखो ये नंबर तीन से भी कट रहा है, पचपन में ग्यारह आ रहा है, ग्यारह से भी कट रहा है। अब इन दोनों में से चेक करना है, सेवेंटी वन या सेवेंटी नाइन। बताओ क्या ये नंबर सेवेंटी वन से कट रहा है? अगर मैं देखूं तो सेवेंटी वन से जाएगा भैया एक बार, तो बचेगा कितना? दो में से गए तीन सौ सत्तर बचेगा है भाई। तो सेवेंटी वन से मेरे दोस्तों फिर ये तीन बार नहीं जा रहा, तो ये नंबर सेवेंटी वन से तो नहीं जाएगा। सेवेंटी वन वन जाए सेवेंटी वन और ये आपका एक और तीन बचेगा नहीं, सेवेंटी वन से भाग नहीं हो रहा। क्या सेवेंटी नाइन से भाग हो रहा है? सेवेंटी नाइन वन जा सेवेंटी नाइन, बचेगा कितना मेरे दोस्तों? बचेगा आपका इक्कीस दो तेईस, टू थर्टी सेवन, और टू थर्टी सेवन मेरे दोस्तों तीन बार कट जाएगा मेरे दोस्तों यहाँ पे दो सौ दस और सत्ताईस, यानी कि सेवेंटी नाइन इंटू थर्टीन है, सेवेंटी नाइन इंटू थर्टीन है। तो ये नंबर तेरह से भाग हो रहा है, तीन से भाग हो रहा है, सेवेंटी नाइन से भाग हो रहा है, पचपन की पावर हंड्रेड से भाग हो रहा है, बट सेवेंटी वन कहीं नहीं है, सेवेंटी नाइन से भी भाग है। सवाल का आंसर आएगा ए ऑप्शन। ऐसे बहुत सारे सवाल पेपर में आते हैं। अगला, निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ग्रुप डी में भाई ऐसे सवाल तो थोक के भाव में आते, स्टेटमेंट चेक करने वाले। एक एक स्टेटमेंट पढ़ेंगे बच्चों। One is a prime number, गलत। वन ना तो प्राइम नंबर होता है ना कंपोजिट। वन ना तो भाज्य है ना अभाज्य, क्योंकि अभाज्य संख्या वो होती है जिनके दो गुणनखंड होते हैं। कंपोजिट नंबर या भाज्य संख्या वो होती है जिनके कम से कम तीन गुणनखंड होते हैं। वन का केवल एक ही गुणनखंड है, इसलिए वन ना तो भाज्य संख्या होती है ना अभाज्य।
All prime numbers except the number two are odd. संख्या दो को छोड़कर सभी अभाज्य संख्याएं विषम है, ये वाला स्टेटमेंट ही सही है। दो के अलावा जितने भी प्राइम नंबर है तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस सभी ऑड होते हैं, ये सही है। मुझे सत्य कथन ही पूछना था, बस हो गया, मैं आगे नहीं चेक करूंगा, मेरे पास टाइम नहीं है चेक करने का। अगला, 21,600 संख्या के कितने गुणनखंड परफेक्ट स्क्वायर हैं, कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं? बहुत बढ़िया, 21,600 के कितने गुणनखंड ऐसे हैं जो पूर्ण वर्ग हैं? नंबर ऑफ फैक्टर्स बहुत आता है। तो पहले बच्चों इसका अभाज्य गुणनखंड प्राइम फैक्टराइजेशन करो। इक्कीस सौ सोलह, दो, सॉरी, दो सौ सोलह होता है छह का क्यूब, और बच्चों सौ होता है पच्चीस चौका सौ, यानी कि दो स्क्वायर गुणा पांच स्क्वायर। बच्चों ये जो छह है, छह क्या होता है, दो तिया छह, छह का क्यूब का मतलब हो गया बेटे दो का क्यूब गुणा तीन का क्यूब, है ना, दो तिया छह। ये आ गया बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर मस्त आ गया। अब आप हमें ये बताएं कि दो का क्यूब और दो का स्क्वायर दो की पावर पांच हो जाएगा, इंटू तीन का क्यूब है गुणा पांच का स्क्वायर है। ये बच्चे सवाल में आपसे पूछा है इसके कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं। ये तो काफी छोटी सी संख्या है, अगर बड़ी भी संख्या होती तो भी हम ये ट्रिक लगाते हैं। पूर्ण वर्ग का मतलब ऐसी संख्याएं जिनकी पावर इवन नंबर हो, जिनमें पावर दो का मल्टीपल हो, घात दो से भाग होती हो। तो जब भी ऐसा सवाल आए कि गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं तो पावर को दो से भाग करके एक ऐड करना है। भाई गुणनखंड चेक करने के लिए क्या करते हैं, पावर में एक ऐड करके मल्टीप्लाई करते हैं। परफेक्ट स्क्वायर अगर मुझे निकालना है मेरे प्यारे भाई, कितने गुणनखंड परफेक्ट स्क्वायर है, तो पावर में दो से डिवाइड करके मेरे प्यारे भाई वन ऐड करेंगे। जैसे पांच है, पांच को दो से डिवाइड करेंगे तो दो बार जाएगा, दो दूनी चार, एक ऐड कर देंगे तीन, है ना। जैसे तीन है, तीन को जब मैं दो से डिवाइड करूंगा तो एक बार जाएगा, एक ऐड कर देंगे दो। जैसे दो है, दो को दो से भाग करेंगे एक बार जाएगा, एक ऐड कर देंगे दो, तो ये आ जाएगा दो दूनी चार तिया बारह, यानी कि पावर में दो से डिवाइड करके, है ना। पांच को दो से ढाई जा रहा है, लेकिन ढाई नहीं लेना, दो लेना है। पांच को दो से भाग देंगे दो बार भाग जाएगा, दो में एक ऐड करेंगे तीन, तीन को दो से भाग देंगे एक बार जाएगा, एक ऐड करेंगे दो, दो को दो से भाग देंगे एक बार जाएगा, एक में एक ऐड करेंगे दो, दो दूनी चार तिया बारह, बारह इसका आंसर है। अगर सपोज ये पूछ लेता ना कितने गुणनखंड पूर्ण क्यूब घन है, परफेक्ट क्यूब है, इक्कीस हजार छह सौ के कितने फैक्टर्स परफेक्ट क्यूब हैं, तो हम उस केस में पावर को तीन से भाग देते, तीन से भाग करके एक ऐड करते। बात आई समझ में? सिंपल लॉजिक है, आगे चलेंगे।
अ, सवाल है एनटीपीसी 2021 के पेपर का शानदार। जब एक छोटी संख्या बड़ी संख्या को भाग देती है तो हमें भागफल 6 और 5 शेषफल मिलता है। दो संख्याओं का अंतर 1540 है, छोटी संख्या बताओ। भाई ये सवाल CGL के मेंस में भी आया है। जब एक छोटी संख्या बड़ी संख्या को विभा-, विभाजित करते ना मुझे छोटी संख्या पता है ना बड़ी संख्या, ये मान लीजिए छोटी संख्या x है बड़ी संख्या y है। सवाल में क्या बोला है कि जब छोटी संख्या x से हम भाग देते हैं बड़ी संख्या में तो भाग देने पर भागफल 6 आता है और शेषफल 5 आता है। तो इसका मतलब जो बड़ी संख्या होगी मेरे दोस्तों वो क्या होगी, 6 इंटू एक्स जमा 5, ये होगा। दोनों संख्याओं का डिफरेंस 1540 है। डिफरेंस मतलब जाहिर सी बात है बड़ी संख्या को मैंने y माना है, बड़ी में से छोटी संख्या घटाते हैं तो 1540 आता है, ऐसा सवाल कहा कह रहा है। मुझे छोटी संख्या पूछिए तो बेटे y का जो मान है छह एक्स प्लस पांच यहां रख दो, y की जगह रख दो, छह एक्स प्लस पांच में से x आपको घटाना है बराबर 1540। ठीक है बच्चे, छह एक्स में से x घटाएंगे पांच, पांच एक्स बराबर क्या आ जाएगा बच्चे, पांच उधर जाएगा 1535, पांच से भाग देंगे तो x बराबर पांच तीन पंद्रह, जीरो पांच सत्ते पैंतीस, तीन सौ सात, तो 307 आपकी छोटी संख्या आ जाएगी। बी ऑप्शन सही है। ठीक है, सवाल में कोई बहुत ज्यादा दम नहीं था, आगे चलेंगे। फिर से एनटीपीसी का पेपर का एक और सवाल आया है जो कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, करके बताएं बच्चों। बहुत अच्छे अच्छे शानदार सवाल मैंने कंपाइल करे हैं बेटा, है ना। दिन में सवाल कंपाइल होते हैं, रात को रिकॉर्डिंग होती है, चैनल पे अपलोड होती है, बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, है ना। जितनी मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं थोड़ी सी आप भी करें। इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैंने यूपी कांस्टेबल पूरा फ्री में पढ़ाया था यूट्यूब पे, ऐसी railway भी मैं पूरा एंड तक सारे चैप्टर पढ़ाऊंगा, ALGEBRA, GEOMETRY, ट्रिग्नोमेट्री से लेके सब कुछ। घबराना नहीं है मेरे दोस्तों बिल्कुल भी, ठीक है ना। ओके, अभी तो हम चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कर रहे हैं, फिर मैं आपको मॉक टेस्ट भी सॉल्व करवाऊंगा, काफी मजेदार होगा बच्चों। कौन सा स्टेटमेंट सत्य है, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है आपको बताना है। पहला, every complex number can be express in the form of real number. प्रत्येक कॉम्प्लेक्स नंबर को रियल नंबर की फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है। पहली बात तो ये समझो कि सम्मिश्र संख्या वास्तविक संख्या होती क्या है। वास्तविक संख्या वो होती है जिनको नंबर लाइन पे लिखा जा सके। माइनस इनफाइनाइट से लेके प्लस इनफाइनाइट के बीच में जो भी नंबर आते हैं माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट, वो सभी वास्तविक संख्याएं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, माइनस पांच पाई दो बटे तीन पॉइंट सेवन पॉइंट छह, सभी वास्तविक संख्याएं। इमेजिनरी नंबर होती है काल्पनिक संख्याएं मेरे प्यारे भाई, काल्पनिक संख्याएं यानी कि जो संख्याओं को मैथमेटिक्स में कोई मीनिंग नहीं है, जिनको नंबर लाइन पे नहीं लिख सकते, जैसे कि अंडर रूट ऑफ माइनस दो। अंडर रूट ऑफ माइनस दो का क्या मतलब है? ऐसी संख्या जिसकी दो बार गुणा करने पर माइनस दो आ जाए, नहीं है ऐसी कोई संख्या। अंडर रूट ऑफ माइनस का सेवन, माइनस सेवन का अंडर रूट निकाल सकते हो क्या? नहीं निकाल सकते। ऐसी कोई संख्या दुनिया में है ही नहीं जिसकी दो बार गुणा करूं तो माइनस सात आ जाए। ये सब इमेजिनरी नंबर्स हैं। और मेरे दोस्तों ये माइनस वन के अंडर रूट को ही हम शॉर्ट में आयोटा कहते हैं, इमेजिनरी नंबर, काल्पनिक संख्याएं। तो मेरे दोस्तों जो कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं, हिंदी में सम्मिश्र संख्याएं जो होती है कॉम्प्लेक्स नंबर, इसका मतलब होता है रियल प्लस इमेजिनरी। रियल वास्तविक संख्या प्लस एक काल्पनिक संख्या के योग को हम कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। यानी कि मेरे दोस्तों अगर कोई भी संख्या इस फॉर्म की है ए प्लस आयोटा बी, तो संख्या एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगी। एग्जाम्पल के लिए मेरे दोस्तों पांच प्लस थ्री आयोटा एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। कैसे? क्योंकि मेरे प्यारे बच्चे हम ये कह सकते हैं कि पांच तो एक रियल नंबर है और ये एक इमेजिनरी नंबर है, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन वो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है। ठीक है, आप बोलोगे सर मजा आ गया। तो सवाल में बोला है every complex number can be expressed in the form of real number. नहीं, गलत बात। किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को रियल प्लस इमेजिनरी की फॉर्म में लिखा जा सकता है, रियल नंबर की फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता। सम्मिश्र संख्या को वास्तविक प्लस काल्पनिक संख्या के रूप में लिखा जा सकता है, वास्तविक संख्या के रूप में अकेले नहीं लिखा जा सकता। गलत बात। अरे काम मर गया सवाल, पहले यू तो होने दो। Every integer is a natural number, प्रत्येक पूर्णांक एक प्राकृतिक संख्या है। देखो बच्चे, प्राकृतिक संख्याएं होती हैं पॉजिटिव इंटीजर्स 1 2 3 4 5 6 7 8, है ना, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स, धनात्मक पूर्णांक 1 2 3 4 5 6 7 8, इनको हम नेचुरल नंबर्स बोलते हैं। तो सवाल में तो कह रहा है कि हर इंटीजर नेचुरल नंबर है, नहीं, इंटीजर तो नेगेटिव भी होते हैं, नेगेटिव नंबर तो नेचुरल नहीं होते। जीरो भी इंटीजर होता है, जीरो भी पूर्णांक होता है, जीरो तो नेचुरल नंबर नहीं होता, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। Every real number can be written in the, in the complex form, प्रत्येक वास्तविक संख्या को सम्मिश्र संख्या में लिखा जा सकता है। हाँ जी।
Every real number is an integer, every real number can be written in the complex form. प्रत्येक वास्तविक संख्या को सम्मिश्र रूप में लिखा जा सकता है, ये बात भी सही है, ये बात भी सही है। Every real number is an integer, ये बात गलत है। हाँ जी, ये बात गलत है, सी ऑप्शन ही होगा। किसी भी रियल नंबर को कॉम्प्लेक्स नंबर के रूप में लिखा जा सकता है। जैसे मैंने एग्जांपल के लिए लिख लिया सेवन, सेवन एक रियल नंबर है। आप कहोगे सर इसको कॉम्प्लेक्स नंबर की फॉर्म में कैसे लिखोगे? सेवन को लिख सकते हो ना सेवन प्लस जीरो आयोटा, ये हो गया। तो मेरे दोस्तों रियल प्लस इमेजिनरी की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यानी कि हर वास्तविक संख्या उसको सम्मिश्र रूप में लिख सकते हैं, लेकिन हर कॉम्प्लेक्स नंबर को रियल नंबर की फॉर्म में नहीं लिख सकते। गलत बात हो जाएगी मेरे प्यारे बच्चे, ठीक है ना। हर रियल नंबर इंटीजर हो ऐसा जरूरी नहीं है भाई। सात बटे तीन भी एक मेरे दोस्तों रियल नंबर है, पाई भी रियल नंबर है, लेकिन ये इंटीजर नहीं होते, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। काफी कंसेप्चुअल और डीप सवाल पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बताएँ। एनटीपीसी का एक और सवाल, बड़े प्यारे प्यारे सवाल है बेटा एनटीपीसी में। एक समस्या को हल करते समय अतुल ने प्रारंभिक संख्या का प्रारंभिक संख्या का वर्ग किया, फिर उसमें से पंद्रह घटा दिया। प्रतुल ने पहले पंद्रह घटाया, फिर अंतर का वर्ग किया। यदि दोनों को समान उत्तर प्राप्त हुआ तो बताओ संख्या क्या थी? संख्या क्या थी बच्चे? या तो आप एक्स मान के सवाल सॉल्व करो कि माना संख्या एक्स थी, है ना, ऐसे कि माना संख्या एक्स थी, तो क्या किया बेटा अतुल ने, क्या किया, पहले संख्या का स्क्वायर किया फिर उसमें से पंद्रह घटाया। प्रतुल ने क्या किया कि पहले संख्या में से पंद्रह घटाया फिर स्क्वायर किया। दोनों को सेम रिजल्ट आया, दोनों का रिजल्ट सेम आया, तो बताओ बच्चों संख्या क्या है। मैं ऑप्शन से भी ले सकता हूं इस सवाल को या मैं सॉल्व भी कर सकता हूं, दोनों रास्ते मेरे पास बचते हैं, जो आप करना चाहें वो कर लीजिए मेरे दोस्तों। क्योंकि एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह बराबर क्या आ जाएगा बेटे, एक्स माइनस पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है, x square minus thirty x plus दो सौ पच्चीस, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है। ये एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ये माइनस का थर्टी एक्स उधर आएगा बराबर माइनस पंद्रह उधर जाएगा, दो सौ पच्चीस में पंद्रह जोड़ेंगे दो सौ चालीस, तीस से दो सौ चालीस आठ बार कट गया, एक्स का मान आठ आ गया, यानी कि संख्या आठ है। तो ऐसे भी आसान है, एक एक ऑप्शन को चेक करना, चेक करूं तो भी हो जाएगा, दोनों रा, रास्ते ठीक हैं। बताओ।
200 और 1000 के बीच कितनी संख्याएं जो सात से विभाज्य हैं? आप मुझे बताओ, 200 और 1000 के बीच कितनी संख्याएं सात से भाग होती हैं? एक बात ये बताओ, एक से लेके 1000 तक कितनी संख्याएं जो सात से भाग होती हैं? बेस्ट ट्रिक बता रहा हूं, एक से लेके 1000 तक कितनी संख्याएं ऐसी हैं जो सात से भाग होती हैं? 1000 को सात से भाग दे मारो, ये आएगा, कितना आएगा? सात एकम सात, तीन बचेगा, सात चौक अट्ठाईस, दो जीरो सात दूनी चौदह, one forty two, one forty two संख्या। एक से लेके 1000 तक 142 संख्याएं ऐसी हैं जो सात से भाग होती हैं। मुझे बताओ, एक से लेके 200 तक, 200 तक कितनी संख्याएं ऐसी हैं जो सात से भाग होती हैं? तो बच्चे 200 को सात से भाग दे मारो, 200 को सात से भाग दे मारो, तो सात दूनी चौदह, छह जीरो सात अट्ठे छप्पन। मुझे पूछा है 200 से 1000 के बीच में, अगर मैं ये घटा दूंगा, भाई एक से लेके 1000 तक 142 संख्याएं जो हैं ऐसी हैं जो सात से कटती हैं, और एक से लेके 200 के बीच में 28 संख्याएं ऐसी जो सात से कटती हैं। तो यानी कि अगर मैं माइनस करूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, 201 से लेके 1000 तक की, एक से लेके 200 तक का तो मैं घटा ही दूंगा, तो 201 से लेके 1000 के बीच में मेरे प्यारे भाई मैं कह सकता हूं कि 142 माइनस अट्ठाईस, 114 संख्याएं ऐसी हैं 201 से लेके 201 से लेके 1000 तक जो आपकी सात से भाग होती है। तो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन ही ठीक हो जाएगा। ये बेस्ट तरीका है ऐसे सवाल को करने का ना। 201 से लेके 1000 तक, 1000 सात से कटता ही नहीं है तो इग्नोर कर देंगे बेटा। ओके, आगे चलते हैं। एक संख्या को जब सात से भाग देते हैं तो शेषफल चार आता है, उसी संख्या के वर्ग को सात से भाग करने पर शेषफल क्या होगा? जैसे बच्चों हमने संख्या मान ली एन, सवाल कह रहा है कि जब किसी संख्या को सात से भाग देते हैं तो शेषफल यानी कि रिमाइंडर चार आता है। अगर उसी संख्या के स्क्वायर को सात से भाग करें तो क्या होगा? मैंने अभी अभी कंसेप्ट समझाया, अभी अभी मैंने आपको कंसेप्ट समझाया बेटे कि जो एक्शन नंबर में होगा वही शेषफल में भी होगा। अगर आपने संख्या का स्क्वायर किया तो शेषफल का भी स्क्वायर होएगा, शेषफल भी चार का स्क्वायर सोलह आएगा। लेकिन सात से भाग करने पर शेषफल सोलह नहीं आ सकता बच्चे। शेष सात से भाग कर रहे हैं तो शेषफल सात से छोटा ही आएगा। सोलह को वापस सात से भाग देंगे, सात दूनी चौदह चला जाएगा, दो रिमाइंडर आएगा, दो। सही आंसर डी ऑप्शन है बेटा।
पता है? ठीक है जी। आगे बढ़ने से पहले आपका तीस सेकंड लेके मैं आपको बताऊं कि हमारा रिवीजन का मैं आपको बेस्ट सोर्स बता रहा हूं। Maths wonder in seconds YouTube channel है हमारा, एक वन पॉइंट ग्यारह लाख स्टूडेंट इस पे कनेक्टेड है। आप इसमें शॉर्ट्स में जाओ, डेली में मेरे दोस्तों शॉर्ट्स अपलोड करता हूं, डेली कंसेप्चुअल सवाल होंगे, डेली तीन शॉर्ट्स होंगी, जैसे मैंने आज ही समझाया एनटीपीसी के दो सवाल है ना, कि बयालीस की चार प्लस दो में गुणा करें, ये किसका उदाहरण है, कौन सी प्रॉपर्टी इसमें लगी है। तो आप इसको सब्सक्राइब कर लो। सभी बच्चे जो भी ये वीडियो देख रहा है, थोड़ी देर के लिए पॉज करके पहले चैनल सब्सक्राइब करो। हर बच्चा ज्यादा से ज्यादा रिकमेंड करे, शेयर करे, क्योंकि पूरे यूट्यूब पे गणित की शॉर्ट्स का इससे बढ़िया और बेहतरीन चैनल नहीं है, ना ही बन सकता है, क्योंकि इस पे बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं हम। ठीक है, डेली आप नया सवाल सीखोगे, नया कंसेप्ट सीखोगे और आपको एक होमवर्क क्वेश्चन भी मिल जाएगा। ठीक है, सब बच्चे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, maths wonder in seconds. Okay, चलो अब आगे के सवाल पे चलते हैं। सवाल है बेटा अगला, एक सात अंकों की संख्या है, ये ग्यारह से भाग है, जहां ए एक सिंगल डिजिट है, ए का मान क्या है? ये संख्या ग्यारह से भाग होती है, ए सिंगल डिजिट है, ए का मान अगर ग्यारह से भाग होती है तो अंकों का योग निकालो, छह आठ चौदह, तीन सत्रह, सत्रह दो उन्नीस। अब इवन प्लेसेस का अंक सम निकालो, सात चार ग्यारह, ग्यारह प्लस ए। भाई ये डिफरेंस या तो जीरो बनना चाहिए या ग्यारह का कोई मल्टीपल। अगर मैं इस डिफरेंस को जीरो बनाता हूं तो मुझे ए का मान क्या लेना पड़ेगा, आठ ग्यारह आठ उन्नीस होता है, उन्नीस में से उन्नीस घटाएंगे जीरो तो ए का मान आठ आ जाएगा। ठीक है बेटे, ठीक है, यही सवाल का आंसर भी हो जाएगा, सवाल में कोई दम नहीं था। आगे चलेंगे। नीचे दी गई संख्याओं में से कौन सी संख्या परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है? यानी कि इन ऑप्शंस में से चार संख्याएं परफेक्ट स्क्वायर हैं, एक नहीं है, वही ढूंढनी है आपको। तो पहले देखो, ऐसा नहीं कि मैं इनको निकालूंगा, इनका रूट निकालूंगा, नहीं, देखो गौर से, ये पता चलेगा ये ये संख्या परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकती कभी भी। किसी भी पूर्ण वर्ग संख्या का, किसी भी पूर्ण वर्ग संख्या का, किसी भी पूर्ण वर्ग संख्या का इकाई का अंक यूनिट डिजिट मात्र देखते ही आप बता सकते हो। किसी भी पूर्ण वर्ग संख्या का इकाई का अंक दो तीन सात एंड आठ नहीं हो सकता, नहीं हो सकता।
ये सवाल का कंसेप्ट है जो इसमें इस्तेमाल हुआ है, आपको पता होना चाहिए। एक और कंसेप्ट है कि किसी भी संख्या का स्क्वायर करने पर जो लास्ट के दो अंक हैं, जो लास्ट दो डिजिट हैं, वो सेम होंगे, है ना, वो सेम होंगे जो एक से लेके 25 तक की संख्याओं के स्क्वायर के लास्ट दो डिजिट होते हैं। जैसे एक का स्क्वायर जीरो वन, तीन का दो का स्क्वायर जीरो चार, तीन का स्क्वायर जीरो नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पांच का स्क्वायर पच्चीस, छह का स्क्वायर छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास। तो किसी भी संख्या के लास्ट के दो अंक हैं, यही आ सकते हैं, है ना। नौ का स्क्वायर इक्यासी, ग्यारह, जैसे ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है तो लास्ट के दो अंक टू वन आ सकते हैं। मैं कहने लगूं कि किसी पूर्ण वर्ग संख्या के लास्ट के दो अंक इकतीस से नहीं हो सकता, है ना। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस तो लास्ट के दो अंक डबल चार हो सकते हैं। ये एक और नियम है, आप इसको ध्यान रखिएगा दोनों नियमों को। आगे चलते हैं। अब rrb ntpc का एक और सवाल, सवाल को मैं पढ़ते ही मतलब शकल देखते ही कह सकता हूं कि ऑप्शन से होने वाला सवाल है। एक संख्या में तीन अंक हैं जिनका योग 18 है, बीच का अंक बाकी दो अंकों के योग के बराबर है। यदि संख्या के अंकों को उलटने पर संख्या दो सौ संतानवे बढ़ जाती है, संख्या क्या है? उलटने पर संख्या बढ़ जाती है। तीन अंक है, योग 18, चार छह दस आठ अठारह, ये भी 18, ये सब 18 हो रहा है। बीच की संख्या बाकी दो अंकों के योग के बराबर है, तो 8 है, छह चार दस गलत हो गया जी, आठ पांच पांच दस गलत हो गया, चार पांच नौ ठीक है, छह तीन नौ ठीक है, इन दोनों में से एक आंसर है। बीच की संख्या बाकी दोनों अंकों के योग के बराबर नहीं है, आठ चार छह दस के बराबर नहीं है, इन दोनों में हो सकता है बीच की संख्या चार पांच नौ बन रही है। अब बोला अंकों को उलटने से दो सौ संतानवे की वृद्धि होती है, अगर मैं इसके अंकों को उलटूंगा तो हो जाएगा पांच सौ चौरानवे। ये तो लपड़गंजू कहीं से भी दो सौ संतानवे नहीं बढ़ा, ये तो चौरानवे पांच निन्यानवे ही बढ़ गया केवल, यानी कि ये तो नहीं है, फिर ये आंसर होगा। इसके अंकों को पलटूंगा तो छह सौ तिरानवे हो जाएगा, जो कि मेरे दोस्तों बढ़ गया, 297 बढ़ गया है, ये आंसर है। बात खत्म, डी ऑप्शन। तो ऐसे सवाल को उठाओ बच्चा ऑप्शन से, ना करो तुम सॉल्व। ये जो सवाल है ये बहुत खतरनाक क्वेश्चन है और मैंने फैक्टर्स के लगभग सारे अच्छे अच्छे सवाल ऑलरेडी डाल दिए हैं। संख्या दी है दो की पावर तीन गुणा तीन की पावर तीन गुणा पांच की पावर चार गुणा सात स्क्वायर के कितने गुणनखंड पचास से भाग हैं लेकिन सौ से नहीं।
इसके कितने गुणनखंड ऐसे जो 50 से तो भाग हो जाते हैं लेकिन 100 से भाग नहीं होते। यानी कि मुझे वो फैक्टर्स ढूँढने हैं जो 50 के ऑड मल्टीपल हैं। 50 से कटे, 150 से, 250 से, 350 से। तो मेरे प्यारे भाई आप इसमें से 50 पहले बाहर निकालो। 50 क्या होता है? 25 दूनी 50, तो एक दो बाहर निकाल लीजिए, एक 5 का स्क्वायर 25 बाहर निकाल लीजिए। फिर क्या बचेगा मेरे दोस्तों? जैसे मैंने 2 की पावर 3 था, मैंने 2 बाहर निकाले तो 2 की पावर 3 बचेगा, ये 3 की पावर 3 बचेगा। 5 की पावर 4 में से 5 की पावर 2 बाहर निकाल लिए तो मेरे दोस्तों क्या बचेगा? ये 5 स्क्वायर बचेगा और इंटू 7 स्क्वायर। ये आ गया मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान सुनिएगा। अब ये जो नंबर है ये 50 है, 50। अब 50 की आप इनमें गुणा करोगे, 50 की आप इनमें मल्टीप्लाई करोगे तो जितने भी फैक्टर्स बनेंगे वो 50 के मल्टीपल बनेंगे। पर लेकिन मुझे देखना है कि 50 से तो कटे, 50 से तो विभाज्य हो फैक्टर्स, लेकिन 100 से डिविजिबल ना हो। समझने वाली बात यह है मेरे प्यारे दोस्त कि अगर आप 50 की 3 में मल्टीप्लाई करोगे ऑड नंबर में 150, 50 से कटेगा पर 100 से नहीं कटेगा। 50 की 5 में मल्टीप्लाई करेंगे 50 का मल्टीपल आएगा, 100 का नहीं आएगा। 50 की 7 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 50 के मल्टीपल्स आएँगे फैक्टर्स, लेकिन 100 के नहीं आएँगे। लेकिन जैसे अगर आपने 50 की इसमें गुणा करी मेरे दोस्तों, 2 की पावर 2 होगा ना, ये 2 की पावर 2 बचेगा। जैसी आपने 50 की इसमें मल्टीप्लाई करी तो 50 की जैसी 2 की स्क्वायर में मल्टीप्लाई करोगे तो फैक्टर्स जो हैं वो 100 से कटने वाले बनना शुरू हो जाएँगे। यानी कि ऐसे सवाल का लॉजिक क्या है कि ये चीज आपको इग्नोर करनी है, इस पे ध्यान ही नहीं देना, क्योंकि 50 की अगर इसमें गुणा होगी गलती से भी तो फैक्टर्स 100 के जो है 100 से भी कटने वाले आने लगेंगे। यानी कि मुझे 50 की मल्टीप्लाई केवल इनमें ही करनी है तो ही फैक्टर 50 से कटने वाले आएँगे, ओनली 50 से डिविजिबल आएँगे। अब फैक्टर्स निकालने का तरीका क्या है, मुझे केवल इस पे ध्यान देना है। 3 में एक ऐड कर देंगे 4, पावर 2 है, 2 में एक ऐड कर देंगे 3, 2 में एक ऐड कर देंगे 3, यानी कि 3 तिया 9 चौक 36 इस सवाल का एकदम सही आंसर है बेटे, जो कि सी ऑप्शन बनता है। तो स-, बहुत बढ़िया सवाल है बेटा ये। जिस भी संख्या के आपको फ-, अ, म-, म-, 50 के मल्टीपल आपको फैक्टर निकालने तो पहले 50 बाहर निकाल लो, और यहाँ पे एक स्पेशल कंडीशन है उसको चेक करना पड़ेगा। आगे चलते हैं। 5 से 14 तक की प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग कितना है? देखो बच्चों, आपको कंसेप्ट पता है कि अगर मैं 1 से लेके एन तक की संख्याओं के one cube plus two cube plus three cube dot dot dot, एक से लेके एन तक की संख्याओं के घनों का क्यूब करता हूं, इसको हम शॉर्ट में सिग्मा एन क्यूब भी कहते हैं। तो बेटा इसका फॉर्मूला है n into n plus one बटे दो का स्क्वायर। ये इसका फॉर्मूला है जो आपको पता होना चाहिए। और फॉर्मूला बेस्ड भी बहुत सारे सवाल railway में आए हुए हैं। बोला है पांच से चौदह तक की प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग। तो बच्चों ऐसा तो है नहीं कि मैं सभी संख्याओं का घन लिखूं फिर उनको जोड़ूं, मैं ऐसा भी कर सकता हूं हालांकि, पर बेस्ट क्या है, मुझसे सवाल में पूछा क्या है, पांच क्यूब प्लस छह cube plus dot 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 आखिर में चौदह क्यूब, ये मुझसे पूछा है। इसमें परेशानी क्या है कि शुरू के चार संख्याओं के क्यूब मिसिंग हैं, है ना। तो बच्चों मैं इसको क्या लिख सकता हूं, मैं इसको लिख सकता हूं कि एक से लेके चौदह तक की संख्याओं के क्यूब के सम में से मैं शुरू की चार संख्याओं के क्यूब का सम घटा दूं, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा लॉजिक। भाई एक से लेके वन क्यूब से लेके अगर मैं चौदह क्यूब तक की संख्याओं को जोड़ लूं और इसमें से घटा दूं मैं one cube plus two cube plus three cube plus four cube, शुरू की चार संख्याओं के क्यूब के सम को घटा दूं, आ जाएगी जो चीज पूछी है। तो ऐसे सवालों में आपको इस लॉजिक का इस्तेमाल करना है। यहां तो फिर भी कम संख्याएं, ज्यादा संख्याएं होंगी तो यही करिएगा। अब चौदह क्यूब मेरे दोस्तों फॉर्मूला लगा दो सिग्मा एन क्यूब वाला, n into n plus one बटे दो का स्क्वायर माइनस चार गुणा पांच बटे दो का स्क्वायर। ठीक है बच्चे, आप बोलोगे हाँ जी सर। दो से चौदह सात बार चला जाएगा जी, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच। एक सौ पांच का स्क्वायर क्या होता है आप जानते हैं कि भाई किसी भी संख्या के एंड में पांच आता है तो इसका स्क्वायर पांच का स्क्वायर पच्चीस और दस में ग्यारह जोड़ेंगे एक सौ दस। ये क्या आएगा बेटा, दस का स्क्वायर सौ, तो ग्यारह हजार पच्चीस में से सौ घटाऊंगा, ग्यारह हजार पच्चीस में से सौ घटाऊंगा तो दस हजार नौ सौ पच्चीस बी ऑप्शन इस सवाल का आंसर आएगा और ये एकदम सही आंसर है। आगे चलेंगे मेरे दोस्त, पिचासी से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। पिचासी से कम जितने भी इवन नेचुरल नंबर हैं उनका योग बताओ। तो बेटा पिचासी से छोटे कितने, कौन कौन सी इवन संख्या हैं? दो। इवन नंबर क्या होते हैं जो दो से कटे, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह और पिचासी से छोटा जो इवन नंबर है चौरासी। मुझे इनका योग पूछा है, ठीक है। तो कंसेप्ट मैं आपको लिख दे रहा हूं, sum of first n even number, पहली एन सम संख्याओं का योग, पहली n सम संख्याओं का योग, पहली n सम संख्याओं का योग n into n plus one होता है मेरे प्यारे बच्चों। पहली n सम संख्याओं का योग n into n plus one, प्रथम n सम संख्याओं का योग n into n plus one. अगला कंसेप्ट भी मैं लिख रहा हूं, sum of first n odd number, प्रथम n विषम संख्याओं का योग, प्रथम n विषम संख्याओं का योग, प्रथम n विषम संख्याओं का योग हो गया n स्क्वायर। जैसे आपसे पूछा कि पहली 25 विषम संख्याओं का योग बताओ, फर्स्ट 25 विषम संख्याओं का योग बताओ, आप डायरेक्ट कहेंगे सर 25 का स्क्वायर 625। ये है sum of first n even numbers n into n plus one. ये क्या है मेरे दोस्तों, दो का पहाड़ा ही तो है, दो चार छह आठ दस बारह चौदह कहां तक जा रहा है, चौरासी बार, चौरासी तक जा रहा है। ये बयालीस संख्याएं कितनी हैं, ये 42 इवन नंबर्स हैं, ये फर्स्ट 42 इवन नंबर्स हैं, ये पहली 42 सम संख्याएं हैं। और पहली 42 सम संख्याओं का जो योग होगा मेरे दोस्तों वो होगा n into n plus one, यानी कि बयालीस गुणा बयालीस जमा वन यानी कि तैतालीस। और बयालीस की 43 में जब मल्टीप्लाई करेंगे मेरे प्यारे बच्चे तो एंड में कितना आएगा, दो तिया छह, एंड में छह आएगा। मैं गुणा भी कर सकता हूं, 1806 इस सवाल का आंसर है बी ऑप्शन। ये दो कंसेप्ट हैं डायरेक्ट आपको पता होने चाहिए, NUMBER SYSTEM में और एवरेज दोनों में इस्तेमाल होते हैं। अगला सवाल rrb ntpc के पेपर का सवाल यह है कि उन दो सबसे छोटी नेचुरल संख्याओं का योग क्या है जिनमें से प्रत्येक में एग्जैक्ट सात फैक्टर्स हैं। बड़ा भयंकर सवाल है बच्चों, ये भी थोड़ी बुद्धि लगाओ करो। उन दो सबसे छोटी संख्याओं का सम क्या है जिनमें से प्रत्येक में एग्जैक्ट सात फैक्टर्स हैं। एग्जैक्ट उन दो सबसे छोटी संख्याओं का योग। देखो जब भी हम नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालते हैं तो पावर में एक ऐड करके मल्टीप्लाई करते हैं। सब देखो सात क्या होता है, सात होता है छह प्लस वन, पावर में एक जोड़ के मल्टीप्लाई करते हैं, है ना। और तो मेरे पास कोई रास्ता है नहीं सात, सात में मल्टीप्लाई का। देखो बच्चों सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसके एग्जैक्ट सात फैक्टर हो, दो की पावर छह, दो की पावर छह, दो की पावर छह के कितने फैक्टर हैं, पावर में एक ऐड करेंगे सात फैक्टर हैं, सबसे छोटी है ना। फिर उसके बाद दो पूछे ना, दो सबसे छोटी, अगली सबसे छोटी है बेटा तीन की पावर छह, और मैं कुछ कर ही नहीं सकता मेरे प्यारे भाई, और तो मेरे पास कोई रास्ता ही नहीं है। अभी तीन की पावर छह में एक ऐड करेंगे तो ही सात फैक्टर आएगा, तीन की पावर छह के भी सात फैक्टर होते हैं। तो बेटा दो की पावर छह आ गया आपका चौसठ है बच्चों, और तीन की पावर छह कितना आ गया आपका सत्ताईस का स्क्वायर सात सौ उनतीस। इनका योग आपसे पूछा है तो इनका योग आ जाएगा बेटा चौसठ में सात सौ उनतीस जोड़ेंगे तो सात सौ तिरानवे, डी ऑप्शन आंसर है, ये वाला ऑप्शन ठीक बनता है। अच्छा सवाल है, दिमाग लगाने वाला है। सात गुणनखंड तभी आएंगे जब पावर में एक ऐड करेंगे, तो पावर जो है वो छह बननी चाहिए। What is the sum of square of all two digit number each of which is completely divisible by four? सभी दो अंकों की संख्याओं के वर्गों का योग क्या है जिनमें से प्रत्येक चार से विभाज्य होती है? दो अंकों की संख्याओं के वर्गों का योग बताओ जिनमें से प्रत्येक चार से विभाज्य होती है। What the sum of the square of all two digit number which is complete divisible by four? तो चार से डिवाइड होने वाली दो अंकों की कौन सी संख्या है? बारह, सोलह, चार चार के गैप पे होंगी बीस, चौबीस, और कहां तक है मेरे दोस्तों? सबसे आखिर में है नाइन्टी सिक्स। हमसे इन्हीं के स्क्वायर का सम पूछा है, ये तो पूछा है, ये मेरे से पूछा गया है। ठीक है बच्चों, हम्म, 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 हम्म। देखो भयंकर सवाल है ये भी। सभी दो अंकों की संख्याओं के स्क्वायर्स का सम बताओ। ये दो अंकों की संख्या जो चार से डिविजिबल है, दो अंकों की। बच्चों या तो मैं इनमें से च-, हाँ ऐसे करते हैं, अगर मैं इनमें से चार का स्क्वायर कॉमन लूंगा, चार का स्क्वायर, सभी में चार कॉमन है, सभी संख्या चार से कटने वाली, तो क्या बचेगा? चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, और सबसे आखिर में बचेगा मेरे प्यारे दोस्तों नाइन्टी सिक्स है सोलह का स्क्वायर, सॉरी चौबीस का स्क्वायर। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ सर, या तो मैं फॉर्मूला लगा के इसकी वैल्यू निकालूं, ठीक है, एक रास्ता है, या फिर मैं जानता हूं कि भाई चार का स्क्वायर सोलह होता है तो जो भी आंसर आएगा वो सोलह से कटने वाला होगा। आंसर सोलह से कट रहा है तो आठ से भी कटेगा। अगर मैं इनका योग निकालूंगा तो आठ से कटने वाला नंबर आएगा, जैसे तीन सौ, तीन सौ आठ से नहीं कटता, लास्ट के तीन अंक आठ से कटने चाहिए। तीन सौ चौबीस आठ से नहीं कटता, दो सौ बीस आठ से नहीं कटता, तो तीन सौ बीस आठ से कटता है, यही आंसर हो सकता है बेटा सवाल का, बस, है ना। तो कभी-कभी दिमाग भी लगा लिया करो, हर जगह फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। The difference संख्या one two eight nine three five में दो और तीन के प्लेस वैल्यू का डिफरेंस क्या है? प्लेस वैल्यू, स्थानीय मान का अंतर क्या है? एक होता है प्लेस वैल्यू, एक होता है फेस वैल्यू। फेस वैल्यू होता है जैसे दो की फेस वैल्यू दो है, तीन की फेस वैल्यू तीन है। जो भी स, जो भी हम डिजिट की बात कर रहे हैं वही उसकी फेस वैल्यू होती है। पांच की फेस वैल्यू, जैसे मैं आपसे पूछूं इस संख्या में नौ की फेस वैल्यू क्या है, नौ। लेकिन प्लेस वैल्यू जो होती है इसका मतलब है कि संख्या किस पोजीशन पे रखी हुई है। जैसे संख्या रखी हुई है यहां पर दो पे, दो की प्लेस वैल्यू है, दो के आगे जितने भी अंक है सभी को जीरो जीरो कर दो। तीन की प्लेस वैल्यू क्या है, तीन रखा हुआ है यहां पे, तो तीन के आगे जो भी है उसको जीरो कर दो। इनका डिफरेंस पूछा है, दो की प्लेस वैल्यू है, तीन की प्लेस वैल्यू, इनका डिफरेंस आ गया डी ऑप्शन उन्नीस हजार नौ सौ सत्तर, और ये आंसर हो जाएगा सवाल का। Face value place value railway में बहुत आता है। अगला, निम्न में से कौन सी संख्या अभाज्य है, कौन सा नंबर प्राइम है बताना है। बताओ बच्चे। 323, 715, 513, 571। देखो भाई, वैसे तो दुनिया में जितने भी प्राइम नंबर होते हैं वो सभी इस फॉर्म के होते हैं। दुनिया में जितनी भी अभाज्य संख्याएं होती हैं वो सभी इसी फॉर्म की होती हैं। लेकिन जरूरी नहीं कि कोई भी अभाज्य संख्या अगर इस रूप में लिखी हुई है वो हमेशा प्राइम हो। सैंतीस है, सैंतीस एक प्राइम नंबर है, तो आप सैंतीस को लिख सकते हो छह गुणा छह प्लस वन। जैसे कि 83 एक प्राइम नंबर है, 83 को आप लिख सकते हो छह गुणा चौदह माइनस वन। सभी अभाज्य संख्याओं को इस फॉर्म में लिखा जा सकता है, लेकिन जरूरी नहीं कि कोई भी नंबर अगर six n plus minus one form का है हमेशा प्राइम हो। जैसे 25, 25 को आप लिख सकते हो छह गुणा चार plus one, six n plus one form में, लेकिन क्या 25 प्राइम नंबर होता है? कतई नहीं होता। यानी कि सीधी बात तो सत्य है बट उल्टी बात सत्य नहीं है। सभी अभाज्य संख्याओं को six n plus minus one रूप में लिखा जा सकता है, पर कोई भी संख्या जो six n plus minus one रूप में लिखी हो जरूरी नहीं कि वो हमेशा प्राइम नंबर ही हो, अभाज्य संख्या ही बने। तो असली मेथड क्या है अभाज्य संख्या पता करने का, सीखते हैं। बेस्ट कंसेप्ट है, बड़े-बड़े सवालों में भी इस्तेमाल होगा। भैया 323 देखो, 323 किस प्राइम नंबर के स्क्वायर के नजदीक है? तो आप कहोगे सर 19 का स्क्वायर तो बड़ा हो जाएगा 17, 17 का स्क्वायर दो सौ नवासी। क्या ये नंबर 17 से भाग होता है? 17 एकम 17, बचेगा मेरे दोस्तों 15, 17 निम्मा एक सौ तिरपन। हाँ जी 17 से भाग होता है बेटा ये तो 17 कम 17 बचेगा आपका मेरे दोस्तों 15 बच जाएगा और 17 निम्मा एक सौ तिरपन, ये 17 से भाग होता है। तो मेरे प्यारे भाई ये नंबर 17 19 से कट रहा है तो ये प्राइम नंबर नहीं है। ये प्राइम, प्राइम नंबर या तो एक से कटना चाहिए या खुद से।
सात सौ पंद्रह, सात सौ पंद्रह किस प्राइम नंबर के स्क्वायर के नजदीक है? तो आप कहोगे सर जी ये है तेईस का स्क्वायर पांच सौ उनतीस, तेईस के बाद उनतीस का स्क्वायर तो काफी बड़ा हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ये तेईस से कटता है, तेईस ते उनहत्तर दो नहीं, तेईस से नहीं कटता। फिर अगला चेक करो, तेईस से अगला उन्नीस, उन्नीस तीन संतावन, संतावन के बाद बच जाएगा मेरे दोस्तों आपके पास, नहीं उन्नीस से भी नहीं कट रहा, उन्नीस के बाद अगला आएगा सत्रह, सत्रह से कटता है क्या? सत्रह चौका अड़सठ, नहीं सॉरी मैं इतना चेक क्यों कर रहा हूं, सात सौ पंद्रह तो पांच से कट जाता है, सात सौ पंद्रह तो पांच से कट जाता है मेरे दोस्तों, वन फोर्टी थ्री। भाई अगर कोई संख्या पांच से भी कट रही है, वन फोर्टी थ्री से भी कट रही है, इसका मतलब मेरे प्यारे भाई ये संख्या भी प्राइम नंबर नहीं है। पांच सौ तेरह, पांच सौ तेरह किस प्राइम नंबर के स्क्वायर के नजदीक है? तो पांच सौ तेरह के नजदीक आता है ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, पांच सौ उनतीस। क्या नंबर तेईस से कटता है? तेईस दूनी छियालीस नहीं, तेईस के बाद अगला आता है उन्नीस, क्या उन्नीस से कटता है? उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस के बाद बचेगा तेरह, हाँ जी उन्नीस से कटता है ये, उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस के बाद मेरे दोस्तों तेरह, उन्नीस सत्तर एक सौ तैतीस। वैसे भी इसका अंकों का योग पांच तीन आठ एक नौ है, इसके अंकों का योग नौ है तो नौ से कट जाएगा। तो बेटा ये प्राइम नंबर नहीं है, ये प्राइम नंबर नहीं है, ये भी नहीं है, तो जो चौथा नंबर बचेगा वो प्राइम होगा ही होगा। बात खत्म। तो ये तरीका है, यानी कि आपको हर एक संख्या पे मेहनत करनी पड़ेगी, कोई ट्रिक नहीं है इस सवाल की। चलिए अगला सवाल है, आठ से बड़े और उनसठ से कम के पूर्णांक के बीच अभाज्य संख्याओं का योग क्या है? आठ से बड़े और उनसठ से छोटी प्राइम नंबर का सम क्या है, ये आपसे पूछा है। तो आठ से बड़े प्राइम नंबर कौन कौन से हैं? ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, तैतालीस, सैतालीस, सैतालीस के बाद तिरपन, तिरपन के बाद ये आएगा, तिरपन ही है, तिरपन के बाद उनसठ आता है। तो ये आठ से बड़े और उनसठ से छोटे प्राइम नंबर हैं, इनका योग पूछा है सम। तो ऐसा नहीं कि इसका कोई फॉर्मूला होता हो प्राइम नंबर के सम का, नहीं। तो बेटा कैसे मैं इन, इनका सम करूंगा, मुश्किल काम है। मैं केवल इकाई के अंक को देखता हूं, यहां पे इकाई का अंक सभी ऑप्शन का अलग अलग है, तो मैं पूरा क्यों जोड़ूं, मैं केवल यूनिट डिजिट को ना जोड़ूं। एक तीन चार सात ग्यारह दो हो गया, एक तीन चार सात ग्यारह दो हो गया।
दो नौ ग्यारह एक हो गया, एक तीन चार, चार नौ तेरह तीन हो गया, तीन एक चार, चार सात ग्यारह एक हो गया, एक और एक दो, दो और तीन पांच, सात बारह दो हो गया, दो और तीन पांच, एंड में पांच आएगा, ये आंसर आ गया। फिर से देख लेते हैं, एक तीन चार सात ग्यारह एक, एक तीन चार सात ग्यारह एक, एक और नौ दस, दस हो गया बेटे, तो जीरो हो गया। जीरो के बाद तीन नौ बारह दो, दो और एक तीन, तीन सात दस, ये भी जीरो हो गया। जीरो के बाद एक तीन चार सात ग्यारह एक हो गया और एक और तीन चार, चार आएगा बेटा, थ्री सिक्सटी फोर आंसर है। कुछ गड़बड़ कर दी थी मैंने, एक तीन चार सात ग्यारह, ग्यारह का वन, वन और नौ दस जीरो, फिर जीरो के बाद देखो तीन नौ बारह, दो और एक तीन, तीन सात दस, ये भी जीरो, एक और तीन चार, चार सात ग्यारह वन, वन और थ्री फोर, फोर आएगा। ए ऑप्शन आंसर है सवाल का। बात खत्म। आगे सवाल है, यदि x एक, x कोई पॉजिटिव इवन नंबर है, यदि x एक पॉजिटिव इवन नंबर है तो ये संख्या हमेशा किससे डिविजिबल होगा, x की पावर पैंसठ माइनस एक्स। ये सवाल है, यदि x एक पॉजिटिव इवन नंबर है तो ये किससे डिविजिबल होगा। देखो बड़े भयंकर सवाल हैं। X एक धनात्मक सम संख्या यानी कि x दो से भाग होने वाली संख्या है, तो ये हमेशा किससे कटेगा। अगर मैं यहां से x कॉमन ले लेता हूं तो ब्रैकेट में बचेगा x की पावर चौसठ माइनस वन। बताओ x क्या है बच्चे, x एक इवन नंबर है, इवन नंबर इनटू यही है। अब ये क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ये क्या है, ये दो की पावर, ये x की पावर चौसठ माइनस वन है, x की पावर सिक्सटी फोर माइनस वन, ठीक है, ध्यान सुनेगा, यानी कि ऑड नंबर होगा। भाई x की पावर चौसठ माइनस वन को क्या लिख सकते हैं, x की पावर चौसठ माइनस वन को लिख सकते हैं x की पावर बत्तीस प्लस वन और x की पावर बत्तीस माइनस वन, ये लिख सकते हैं हम, ये लिख सकते हैं मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही है भाई। अब ये x की पावर बत्तीस माइनस वन है, इसको फिर से तोड़ सकते हैं x की पावर सोलह प्लस वन, सोलह माइनस वन, सोलह को फिर से लिख सकते हैं आठ प्लस वन, आठ माइनस वन। ये ऐसी सीरीज मेरे दोस्तों चलती रहेगी। अब बोला है ये हमेशा किससे विभाज्य होगा, ये आप मुझे बताओ, ये हमेशा किससे डिविजिबल होगा, फटाफट से आपको मुझे बताना है।
देखो खतरनाक सवाल है मेरे दोस्तों, खतरनाक। मुझे एक बात पता है कि यहां पे x तो आ ही रहा है, जब मैं फैक्टर करूंगा x की पावर आठ माइनस वन के आगे, जब मैं ऐसे ही फैक्टर करते चले जाऊंगा और फैक्टर हो जाएंगे, तो x की पावर आठ माइनस वन का x की पावर चार माइनस वन, x की पावर चार माइनस वन का फिर से फैक्टर होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन होगा, और एक्स स्क्वायर माइनस वन को मैं लिख सकता हूं x minus one into x plus one, यानी कि ये तीन लगातार संख्या इसमें बन जाएंगी। देखो x तो है ही, अगर मैं इसका फैक्टर करूं तो पहले बत्तीस, फिर आधा सोलह, फिर आठ, फिर चार, फिर दो, एक्स स्क्वायर माइनस वन बनेगा, फैक्टर करते जाऊंगा। और एक्स स्क्वायर माइनस वन क्या होता है, x plus one into x minus one. अब x एक इवन नंबर है, अगर x एक इवन नंबर है दो से कटता है, अगर x एक इवन नंबर है दो से कटता है मेरे प्यारे भाई, दो से, तो अगला नंबर मेरे दोस्तों जैसे मैंने फिर तीन हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। अगर सपोज मैं चार लेता हूं, चार चार लेता हूं, तो मेरे दोस्तों ये पांच से कटेगा और ये तीन हो जाएगा, यानी कि एक बार दो, एक बार तीन आना ही आना है। मैं आपको पढ़ा भी चुका हूं मेरे प्यारे भाई कि तीन लगातार संख्याएं बन गई, और तीन लगातार संख्याओं की गुणा, तीन लगातार संख्याओं की जो गुणा है मेरे प्यारे भाई, वो हमेशा ही किससे डिवाइड होगा प्यारे बच्चों, छह से डिवाइड होगा। तो सवाल का जो आंसर है वो ए ऑप्शन आना ही आना है। ठीक है, लेकिन बेटा इसमें एक खास चीज भी छुपी हुई है, हम्म, इसमें एक स्पेशल चीज भी छुपी हुई है कि x एक इवन नंबर है, इस पे तो ध्यान देंगे, x एक इवन नंबर है, है ना। और अगर मैं x का मान दो लेता हूं तो मेरे प्यारे भाई ये एक आ जाएगा और ये तीन आएगा, ये छह से कटेगा। अगर मैं x का मान चार ले लेता हूं तो ये पांच आएगा मेरे दोस्तों, ये तीन आ जाएगा, ये भी, भी छह से कटेगा। मैं x का मान छह ले लेता हूं तो सात आएगा बच्चे, और ये मेरे दोस्तों ये पांच आएगा। ये अभी भी यानी कि आप कुछ भी करो छह से कटना ही कटना है, तो सिक्स ही सवाल का आंसर आएगा, सिक्स ही आएगा मेरे प्यारे बच्चे, ठीक है ना। और इसमें कुछ बनने के चांसेस नहीं है। आगे चलते हैं स्टूडेंट। पचास और सौ के बीच अभाज्य संख्याओं के सेट से अभाज्य संख्याओं के कितने जोड़े हैं जिन्हें जोड़ने पर अभाज्य संख्या ही प्राप्त होती है। सवाल है rrb जूनियर इंजीनियर के पेपर का, यह सवाल शानदार है।
बोला 50 और 100 के बीच प्राइम नंबर के सेट में से कितने जोड़े ऐसे हैं जिन्हें ऐड करने पर प्राइम नंबर ही मिलेगा। एक बात बताओ, 50 और 100 के बीच में जितने भी प्राइम नंबर होंगे, 53, 59, 61, 67, ये सारे ऑड नंबर होंगे। 50 और 100 के बीच में जितने भी प्राइम नंबर होंगे सभी के सभी विषम संख्या होंगी, ऑड नंबर्स होंगे। आप बोलोगे हाँ सर ऑड नंबर्स होंगे। बोला कितने सेट ऐसे हैं जिनको जोड़ने पर प्राइम नंबर ही आए। अगर ये सारे ऑड नंबर मैं किन्हीं भी दो ऑड नंबर को जोड़ूं, भाई ये 53 और 59 प्राइम नंबर है, लेकिन ये दोनों ऑड ही हैं, हैं तो ये ऑड ही, अगर मैं इनको जोड़ूँगा तो हमेशा इवन नंबर आएगा, और इवन नंबर तो कोई प्राइम हो नहीं सकता दो के अलावा। भाई ये इनको जोड़ूँगा, किन्हीं भी दो संख्या को जोड़ूँगा दो से बड़ा नंबर आएगा और इवन आएगा। दो ऑड नंबर को जोड़ के हमेशा इवन नंबर आता है, यानी कि इनमें से किन्हीं भी दो संख्याओं को ऐड करने पर कभी भी प्राइम आ ही नहीं सकता, क्योंकि हमेशा इवन नंबर आएगा जो प्राइम बनेगा नहीं। तो एक भी सेट ऐसा नहीं है, जीरो इस सवाल का आंसर है। वेरी वेरी बेहतरीन सवाल मेरे दोस्तों, ये वाला पूछा गया था आपके सामने। अगला क्वेश्चन है बच्चे, बनाएँगे आप सब लोग, बताएँ। How many factors of these are even, इनके कितने फैक्टर्स इवन हैं इस संख्या के। rrb ntpc के पेपर का सवाल है बच्चे। अब देखो कितने गुणनखंड सम हैं, इवन फैक्टर्स पूछे। तो इवन क्या होता है? इवन का मतलब जो संख्या दो से भाग होती है वो इवन कहलाती है। तो यहाँ से आप दो बाहर निकाल लीजिए, पहले आप दो बाहर निकाल लीजिए, क्या बचेगा? दो की पावर छह गुणा दो की पावर सात था ना, मैंने एक दो बाहर निकाले, दो की पावर छह बचेगा गुणा तीन की पावर चार। railway वाले बड़े दयालु हैं, डायरेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन करके देते हैं, गुणा पांच क्यूब गुणा सात। ये आ गया मेरे प्यारे बच्चे। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया, मजा आया। मुझे प्यारे स्टूडेंट्स यहां से निकालना है कितने फैक्टर्स इवन है। अब दो की मैं मल्टीप्लाई करूँगा इनमें किसी में भी, तो जो भी फैक्टर्स बनेंगे वो सारे इवन बनेंगे। यानी कि मुझे केवल ये काउंट करना है कि सेट के कितने फैक्टर्स हैं। पावर में एक ऐड करो, छह में एक ऐड करेंगे सात, चार में एक ऐड करेंगे पांच, तीन में एक ऐड करेंगे चार, सेवन की पावर एक है ना, एक में एक ऐड करेंगे दो, तो चार दूनी आठ पंजे चालीस सत्ते दो सौ अस्सी, तो दो सौ अस्सी है इस सवाल का आंसर। बी ऑप्शन एकदम सही बन जाता है बेटा। आगे चलेंगे सवाल, निम्न में कौन सी संख्या ग्यारह से डिविजिबल है? यह सवाल मैं ऐसा क्वेश्चन आपको करवा चुका हूं प्यारे बच्चे, इस सवाल को आप सॉल्व करो और सॉल्व करके मुझे कमेंट में बताओ। अगर आप यहां तक लेक्चर देखते देखते आए हो तो मुझे इस सवाल को सॉल्व करके आपको कमेंट में बताना ही पड़ेगा। हर एक बच्चा जो भी ये वीडियो लेक्चर देख रहा है, इस सवाल सॉल्व करके कमेंट में बताएं मुझे जी। और ये है आज की क्लास का लास्ट सवाल, लास्ट सवाल इस वीडियो लेक्चर का, बताएं बच्चे। और ऐसे ढेरों सवाल आपको मिल जाएंगे। निम्न में दिए गए समीकरण में x और z का हाईएस्ट मान क्या होगा? हाईएस्ट मान x और z का बताओ बेटे। ये इक्वेशन अगर संतुष्ट होती है तो x और z का हाईएस्ट मान, एक बार बताओ जल्दी से सुनना मेरे प्यारे भाई। Z यहां पे आ रहा है, अगर मैं जोड़ता हूं सात और एक आठ जमा z बराबर छह बन रहा है, कैसे बन सकता है भाई? इकाई का अंक जोड़ेंगे सात और एक आठ, आठ में अगर आठ जोड़ूंगा सोलह तभी तो छह बनेगा, यानी कि z की जो वैल्यू आठ बननी चाहिए। Z की आठ यहां पे, z की आठ यहां पे, यानी कि ये दोनों तो आंसर होने से रहे, फिर z की वैल्यू आठ होनी चाहिए। और अगर मैं z का मान आठ लेता हूं, सात और आठ पंद्रह, एक सोलह का छह, तो हासिल एक आएगा। तो ये आएगा x प्लस वन और ये y और ये z। मैंने z की वैल्यू को आठ निकाल लिया है ना, तो ये बेटा x प्लस वन, ये y, ये क्या हो जाएगा, ये x प्लस वन हो जाएगा। बीच में मेरे दोस्तों ये y है, बीच में यहां पर y है, y का मान भी मुझे नहीं पता, और ये मेरे दोस्तों आपका आठ है, आठ बराबर क्या बनना चाहिए मेरे दोस्तों, एक हासिल लाया था तो मेरे प्यारे भाई ये बन रहा है यहां पर टू। अब देखो इनको जोड़ के दो तो नहीं आ सकता, तो भैया बारह बना लेते हैं, बारह इनको जोड़ के दो तो नहीं आ सकता तो बारह बना लेते हैं। अगर सपोज मैंने बारह बना लिया तो हासिल एक जाएगा, तो नौ और एक दस, आठ अट्ठारह, सात पच्चीस, पच्चीस हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं भाई? अगर मैं यहां पे इनको योग बारह बना लेता हूं, एक हासिल आया x प्लस वन, ये y है, ये आठ है, बारह बना लेता हूं तो बारह का दो रहेगा, हासिल एक जाएगा, तो नौ और एक दस, आठ अट्ठारह, सात पच्चीस, पच्चीस लिखा हुआ है।
अब एक बात मुझे बताओ, मुझे x और z की हाईएस्ट वैल्यू लेनी है तो बेटा y को लोएस्ट कर दो, y को मान मिनिमम कर दो जीरो, y को जीरो ले लो आप लोएस्ट। तो ये आठ और एक नौ हो गया, तो y x की वैल्यू कितनी ले लेंगे, तीन, आठ और एक नौ और तीन बारह, तो x का मान तीन ले लेते हैं बच्चे और z का मान आठ, तो डी ऑप्शन सवाल का आंसर हो जाएगा, x की वैल्यू थ्री और z की वैल्यू आठ, आठ और एक नौ तीन बारह। गजब का कंसेप्चुअल सवाल है मेरे प्यारे दोस्त। और इसी के साथ railway के NUMBER SYSTEM के बेस्ट 25 क्वेश्चंस खत्म होते हैं। ये सारे ही क्वेश्चन आपको railway की हमारी इस बुक में मिल जाएंगे, कंप्लीट प्रैक्टिस बुक में। 4000 प्लस क्वेश्चंस की ये बुक है, ठीक है, जिसमें से मैंने आपको ये आज के बेस्ट 50 सवाल सॉल्व कराए मेरे प्यारे बच्चों। इसकी पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड करवा देंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, और मैं आपको एक्स्ट्रा 10 क्वेश्चंस भी दूंगा आपकी प्रैक्टिस के लिए मेरे दोस्त, ठीक है। जो बच्चा railway की बुक से प्रैक्टिस करना चाहता है वो ऑनलाइन ऑर्डर कर सकता है। ये वीडियो लेक्चर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। ज्यादा से ज्यादा railway की तैयारी करने वाले बच्चों के साथ इस वीडियो लेक्चर को शेयर करें, जिससे कि पता लग पाए कि यहां पर एक सीरीज चल रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब र-, NUMBER SYSTEM के बाद जो हमारा अगला पार्ट आएगा उसमें हम SIMPLIFICATION, सरलीकरण के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। बाय।